राजस्थान एसीएफ की जो अपने Forestry सिलेबस में जो यूनिट 9 है उसके ऊपर डायरेक्ट ही डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि पिछले दो दिन से इस पर कोई वीडियो आगे नहीं आ सका है, क्यों जो अपना मेजोरिटी टाइम था वो कंज्यूम हो गया है अपने जो इन्वायरमेंटल साइंस जो ऑप्शन था, क्योंकि मेजोरिटी आप में से जो अराउंड 60 लोग कनेक्टेड हैं, उन 60 में से 20 तो जूनियर्स हैं जो मेरी साइड के हैं और 40 आप सभी लोग हो। तो टोटल जो 60 है उनमें से अराउंड पॉसिबिलिटी है कि 40 के आसपास लोग हैं जिनका जो सेकंड ऑप्शन है वो इन्वायरमेंटल साइंस है। तो इन्वायरमेंटल साइंस के थोड़ा एनालाइज करने में काफ़ी टाइम कंज्यूम हो गया, उसका भी वीडियो आएगा तो थोड़ा लेट आएगा। इसको जो इस जो यूनिट 9 के ऊपर ये जो नोट्स बनाए गए हैं ये बेसिकली पहले कंबाइंड की ज़रूरत नहीं है, इसको यही ध्यान में रख के बनाया गया है कि वो लोग जिनका इन्वायरमेंटल साइंस ऑप्शनल नहीं है उन्हें इन्वायरमेंट कितनी पढ़नी है या उन्हें किस लेवल तक इन्वायरमेंटल साइंस की स्टडी करनी है। सेकंड थिंग, जो आपका एनवायरनमेंट है ये केवल यहीं पे हेल्प नहीं करेगा, ये आपके जो जीएस का पेपर है उसमें भी इन्वॉल्व होता है। तो इन्वायरमेंटल साइंस खासकर जो अपने जैसे यूपीएससी या स्टेट पीएससी के जो जीएस वाले पेपर है उसके हिसाब से अगर देख लिया जाए तो वहाँ एनवायरनमेंट के पाँच पार्ट होते हैं, यानी कि पूरा अपना जो Ecology environment वाला जो सब्जेक्ट होता है वो पाँच हिस्सों में बटा होता है। पहले हिस्से में आता है ये जो अपनी Ecology है जिसमें ऑटेकोलॉजी, सिनिकोलॉजी वगैरह है, इकोसिस्टम है, इकोलॉजिकल पिरामिड वगैरह है, ये सारी जो चीज़ें आती है उसे एक हिस्से में पढ़ लिया जाता है। दूसरे हिस्से में आता है एनवायरनमेंट, जिसमें एटमॉस्फेयर के स्ट्रक्चर के साथ साथ जो अपने दुनिया भर के पॉल्यूशन से रिलेटेड जो पार्ट है और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट वगैरह, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं इन्वायरमेंटल पार्ट में। थर्ड पार्ट उसमें आता है बायोडाइवर्सिटी का, जिसमें हॉट स्पॉट है, national park, wild life sanctuary है, जो हर एक जो स्पीसीज है इसको कौन इंडेंजर्ड है, कौन थ्रेटेंड है, कौन रेयर है, तो इस टाइप की चीज़ें जो है वो थर्ड पार्ट में डिस्कस कर लेते हैं। फोर्थ पार्ट में आता है उसकी इंटरनेशनल बॉडीज और फिफ्थ पार्ट में जो अपना करंट अफेयर चल रहा होता है वो। लेकिन क्योंकि ये अपना वो तो पार्ट नहीं है, तो यहाँ पर जो अपना टारगेट है वो जो बेसिक सिलेबस में दिया है उसी पे अपन को रहना है, ज़्यादा ज़्यादा थोड़ा आउट नहीं जाना है। सेकंड थिंग, यहाँ पर जो आपके ये नोट्स दिए गए हैं जो लगभग अराउंड sixty, sixty eight, sixty nine pages के हैं, ये नोट्स आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग हैं, लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है कि आपके जो क्वेश्चंस हैं वो इससे बाहर जा सकते हैं। अगर इम्पोर्टेंस की बात कर ली जाए तो अराउंड, जहाँ तक मेरा परसेप्शन है, अराउंड फिफ्टी, फिफ्टीन से ट्वेंटी क्वेश्चन अकेले आपके इस पार्ट से आएँगे। किससे? Ecology, environment, biodiversity, national park, wild life sanctuary वाली लिस्ट और रेयर एंडेंजर्ड वाली। ये कुल मिला के पंद्रह से बीस क्वेश्चन बना लेता है। हार्डली कितना भी मिनिमम हो फिफ्टीन क्वेश्चन तो आते ही है। ये मेरा परसेप्शन इस हिसाब से कि जो एम पी पी एस सी के है या आई सी आर के पेपर है तो उनमें अराउंड इतनी तक कवर कर लेता है। तो उसी हिसाब से मैं मान के चल रहा हूँ कि राजस्थान में भी अराउंड पंद्रह क्वेश्चन ये कवर कर लेगा। तो उसके लिए करना क्या है कि एक तो रहा आपका सिलेबस, सिलेबस के अकॉर्डिंग तो ये नोट्स रहा आपका। अब मैंने जैसे बोला कि मुझे पूरी उम्मीद है कि क्वेश्चन इसके बाहर भी जा सकते हैं, तो ये जब आपको वीडियो जहाँ यूट्यूब पे आपको अपलोड होगा, इसी के साथ Bansal classes की, देखो जिनका इन्वायरमेंटल साइंस ऑप्शनल नहीं है, ये मैं उनके लिए बोल रहा हूँ। इन्वायरमेंटल साइंस ऑप्शनल वाले को ही छोड़ सकते हैं क्योंकि वो तो काफ़ी डिटेल पहले से पढ़ रहे हैं। जिनका ऑप्शनल नहीं है उनको क्या करना है, इसी के साथ Bansal classes की जो Ecology एंड environment जो मेडिकल की प्रिपरेशन के लिए जो नोट्स आता है वो यहाँ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। आपको क्या करना है, उसे डाउनलोड करके पढ़ना है। वो तब पढ़ना है जब आपके पास टाइम हो। बेसिकली तो मैं यही बोलूँगा कि उसे पढ़ ही लेना। अब उसमें आपको करना क्या होता है, जैसे कि एक कॉमन सा तरीका होता है कि आपके पास जो आपका ए फोर पेपर होता है उसमें आपको जो भी टर्मिनोलॉजी मिलती है उसे लिस्टेड करते रहो, टर्मिनोलॉजी लिखते रहो। ऑब्जेक्टिव एग्जाम का गेम ही यही है कि आपको टर्म पता होना चाहिए कि इस टर्म का क्या सेंस है और उससे रिलेटेड चीज़ें। बस ज़्यादा आपको कोई फ्लो चार्ट इस टाइप के पैराग्राफ बनाने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि यहाँ आपको लिखना नहीं है, आपको बस शब्द का गेम होता है पूरा पूरा एमसीक्यू एग्जाम। तो इस हिसाब से आपको काम करना होता है। अब आगे ज़्यादा डिस्कशन बाद में टाइम के साथ चलता जाएगा, पहले यहाँ पर देख लेते हैं कि क्या है। तो यहाँ पर पहला तो अपना पार्ट जो आता है वो है आता है इकोलॉजी के आखिर इकोलॉजी क्या है कि भाई जो भी ऑर्गेनिज्म है वो अपने सराउंडिंग के साथ इंटरेक्शन करता है, वो उसे इकोलॉजी बोलते हैं। ये सारे डेफिनेशन वाले पार्ट आप वैसे भी कर लेते हो, इनसे मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। मेन मुद्दा है कि इकोलॉजी एक ग्रीक टर्म है और ये जो ओइकस है, ओइकस का मतलब हाउस और लोगस का मतलब स्टडी है। इन चीज़ों को याद रख लो क्योंकि ये भी पूछे जा चुके हैं। इसके बाद आता है ये कुछ जैसे कि किसने क्या कहा, ये चीज़ें दोनों ही लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है, जो इनका साइंस है, एनवायरमेंटल साइंस ऑप्शनल है या जिनका नहीं है। यहाँ पर एक बात और याद रखना है कि जो प्रोफेसर है, क्योंकि ये एक टर्म है कि प्रोफेसर रामदेव मिश्रा, ये क्या है, इन्हें बोलते हैं फादर ऑफ इंडियन इकोलॉजी। अब ये रामदेव मिश्रा को अक्सर लोग बाबा रामदेव के नाम से याद कर लेते हैं कि इंडियन इकोलॉजी के फादर कौन है, बाबा रामदेव। ये हमें नहीं जानते, ये जो पेपर सेटर टीचर कर रहे हैं वो भी जानते हैं इस चीज़ को। तो वो भी क्या करने लगे हैं कि एग्ज़ाम में बाबा रामदेव का नाम डाल देते हैं, एग्ज़ाम में ही ऑप्शनल में बाबा रामदेव डाल रहे हैं, जिससे कई बार तो लोग सीधा बाबा रामदेव लगा के आ जाते हैं। तो ये भी चीज़ों का ध्यान रखो कि बाबा रामदेव एज ए याद रखने में आसानी करने के लिए बोला जाता है और नहीं। यहाँ पर ये जितने भी टर्म दिए गए हैं आपके नोट्स में वो सभी के सभी इंपॉर्टेंट है और कोशिश की गई है कि हर चीज़ पे जिसे कम से कम आपको याद करना ही करना है उसके ऊपर स्टार पॉइंट लगे हों।
फिर इकोलॉजी की ब्रांच होती हैं, ऑटोकोलॉजी है, सिनिकोलॉजी। ऑटोकोलॉजी यानी कि कोई एक अकेली स्पीसीज या कोई अकेला इंडिविजुअल, जैसे कि एक राम मनोहर लोहिया है, एक इंसान थे, उनकी आसपास की स्टडी कर लो कि ये कैसे खाते हैं, कैसे बीते हैं, एनवायरनमेंट इनसे कैसे इंटरेक्ट करता है। तो इस टाइप की स्टडी करना वो है अपना ऑटोकोलॉजी, या किसी पर्टिकुलर स्पीसीज को करना, तो इसलिए उसे बोलते हैं ऑटोकोलॉजी या स्पीसीज इकोलॉजी। दूसरा टर्म होता है जो इसे बोलते हैं सिनिकोलॉजी, मतलब जिसमें थोड़ा बड़े लेवल पे करते हैं हम, फिर कम्युनिटी लेवल पे या उस पर ऊपर चले जाते हैं कम्युनिटी लेवल से, तो उसे बोलते हैं हम बायो सिनिकोलॉजी या बायो। कई बार क्वेश्चन ये आ जाता है कि ऑटोकोलॉजी और और जो सिनिकोलॉजी टर्म है वो किसने दिया। ये केवल एनवायरमेंटल साइंस वाले के लिए मतलब है, अपन जो Forestry वाले हैं जिन्हें जनरल पेपर है उनके लिए नहीं पूछा जाएगा। ये देने वाले थे स्क्रोटर एंड क्रिचनर, इन लोगों को ज़्यादा पूछा नहीं जाता है। जो जिनका केवल Forestry अपने Forestry में जो अपना Ecology वाला पार्ट पढ़ना है उन्हें, उन्हें सिंपल चीज़ें टर्मिनोलॉजी से मतलब होता है। ये साइंटिफिक नेम को वो ज़्यादा याद न रखें, जो बताया ना गया हो उन्हें छोड़ सकते हैं। फिर इसकी कुछ Ecology की अदर ब्रांचेज चलती रहेंगी, उनसे ज़्यादा कोई फ़र्क पड़ता नहीं है अपन को, बस इन्हें एक बार पढ़ लो क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव में हेल्प करेंगे। अपना मेन मुद्दा आता है कि ये जो ऑर्गेनिज्म है उनका ऑर्गेनाइजेशन कैसे किया जाता है। तो ऑर्गेनाइजेशन जैसे कि स्टार्टिंग में तो अपना जीन है, साइटोलॉजी, सेल, यहाँ तक तो ये अंदर का पार्ट है। मेन मुद्दा यहाँ पर आता है अपना ऑर्गेनिज्म, मतलब कोई एक अकेला इंडिविजुअल, एक ही इंडिविजुअल्स की जब बहुत सारे कर दिया जाए, इनको मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो फिर वो पॉपुलेशन बनती है, और डिफरेंट टाइप की पॉपुलेशन मिलकर के एक कम्युनिटी बनती है, और बहुत सारी कम्युनिटी मिलकर फिर बनाते हैं एक इकोसिस्टम। फिर इकोसिस्टम के ऊपर क्या आता है, बायोस्फीयर। इस टाइप से ये लाइन ऊपर को चलती रहती है। अब ऑब्जेक्टिव वालों को क्या याद रखना है, ये याद रखना चाहिए कि इसका लेवल किस टाइप से जा रहा है। और फिर इसको ये भी एक बात और ध्यान रखना है कि इधर से इधर जैसे नीचे से ऊपर की तरफ जाओगे तो ये जो कॉम्प्लेक्सिटी है ऑर्गेनिज्म की, जो इंटरेक्शन है वो बढ़ता जा रहा है। तो बस ये एक चीज़ को इसी याद रख लेना है, और ज़्यादा तो इसमें कुछ है नहीं। फिर ये जैसे कार्ल मोबियस ने बायोसिनोसिस, तो जो इम्पोर्टेंट है उन्हें स्टार पॉइंट लगा दिया है, इनमें चीज़ों में ज़्यादा कुछ है नहीं। इसके बाद है जैसे environment आता है जो अभी हमारे चारों तरफ है, जिससे हम कोई भी बॉडी इंटरेक्ट करती है, ऑर्गेनिज्म इंटरेक्ट करता है, उसे environment बोलते हैं। अब environment यानी कि हमारे आसपास दो टाइप के फैक्टर होते हैं, एक बायोटिक और एक अबायोटिक। ये दोनों ही जो फैक्टर हैं इन पर क्वेश्चन आएंगे, खासकर इनसे रिलेटेड जो टर्मिनोलॉजी है उससे आएंगे। अगर हम अबायोटिक को पहले ले लें क्योंकि मेजोरिटी यही करता है, तो अबायोटिक में क्या अपने चार फैक्टर आएंगे, क्लाइमेटिक, एडाफिक, टोपोग्राफिक और बायोटिक। इन चारों फैक्टर को काफ़ी अच्छी डिटेल में अपन सिल्वीकल्चर में स्टडी कर चुके हैं। यहाँ पर क्या होगा आपको कि कुछ जो रिलेटेड कुछ टर्मिनोलॉजी होगी जिन्हें अपन क्योंकि वहाँ पर Forestry का एस्पेक्ट था, इसलिए उन्हें उतनी टर्मिनोलॉजी डिटेल में नहीं गए। यहाँ पर कुछ टर्मिनोलॉजी ज़्यादा हो जाएगी, जैसे यूरी थर्मल, स्टेनोथर्मल, इस टाइप की जो टर्मिनोलॉजी है वो थोड़ी ज़्यादा हो जाएगी। अब जैसे पहला फैक्टर ले लेते हैं वाटर। अब वाटर का यहाँ पर डालने का पर्पज़ ये जो रिसोर्सेस है इसका पर्पज़ यही है कि इससे तीन चार क्वेश्चन आए हैं, खासकर अपने Forestry के में नहीं, पेपर में नहीं आए। ये जो क्वेश्चन आया वो जनरल जीएस के पेपर है कि हमारा जो अर्थ है उसे ब्लू प्लानट बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि भाई मेजोरिटी तो पार्ट वाटर बनाता है इसका, तो इसलिए उसे ब्लू कलर से दिखती है वो। सेकंड थिंग इस टाइप है कि जो टोटल वाटर है, मतलब पूरा वर्ल्ड का जो ग्लोबल का टोटल वाटर है, उसमें टोटल फ्रेश वाटर कितना है या हमारे लिए अवेलेबल वाटर कितना है। तो इस टाइप के जो क्वेश्चन आते हैं उन वो चीज़ें यहाँ से हैंडल हो जाती हैं। सेकंड वाटर से रिलेटेड जो आती है वो है उसकी सैलिनिटी से, क्योंकि मेजोरिटी तो वाटर ओशियनिक वाटर है और ओशियनिक वाटर है मतलब सैलाइन है। तो सैलाइन जो है तो जो ऑर्गेनिज्म है, क्योंकि सैलिनिटी के कांटेक्ट में दोनों ही आते हैं, प्लांट भी आते हैं और एनिमल भी आते हैं। तो अब आगे जा कर के दो टर्म आएँगे आपको। अगर सैलाइन है, सैलिनिटी है, तो ये हेलाइन टर्म यूज किया जाता है सैलिनिटी के लिए। अब यहाँ पर देखोगे दो टर्म, एक है स्टेनो और दूसरा है यूरी, दोनों ही लैटिन टर्म वगैरह है। जहाँ यूरी का मतलब होता है यू, यू मतलब बहुत ज़्यादा और मतलब वेल, और स्टेनो का मतलब कम। तो यूरी का मतलब हुआ वेल, हेलाइन मतलब सैलिनिटी। तो इसका मतलब होता है कि ये वो प्लांट आएंगे जिसमें या वो एनिमल आएँगे जो सैलिनिटी की बहुत बड़ी रेंज में अपने आप को एडजस्ट कर लेते हैं। मीन सपोज जैसे अगर वाटर है जिसकी सैलिनिटी अगर यहाँ पर थर्टी प्रोमाइल है, थर्टी प्रोमाइल है, ये उसमें भी सर्वाइव कर लेते हैं, और अगर फोर्टी प्रोमाइल हो गई तो उसमें भी सर्वाइव कर लेते हैं। तो इसकी जो सैलिनिटी की रेंज है वो थर्टी से फोर्टी है, या सपोज थर्टी से फिफ्टी प्रोमाइल तक है। तो ये यूरी का मतलब है ये वाइड रेंज में कर लेते हैं, और स्टेनो का मतलब ये नैरो रेंज में थर्टी से थर्टी फाइव के आसपास ही रहेंगे। यहाँ यूरी और स्टेनो जो टर्म है वो कॉमन रहेंगे। पीछे का जो है जैसे हेलाइन है, अगर साल्ट के बारे में बात करेंगे तो वहाँ हेलाइन टर्म होगा। अगर सपोज वहाँ अदर कोई आ गया, टेम्परेचर हो गया, तो वहाँ पर थर्म होगा। जैसे आपके लिए टर्म हो गया यूरी थर्मल, मतलब वो एनिमल जो टेम्परेचर की वाइड रेंज में अपने आप को सर्वाइव कर लेता है। नैरो थर्मल यानी कि स्टेनोथर्म, स्टेनोथर्मल मतलब वो टेम्परेचर की छोटी सी रेंज में ही सर्वाइव कर पाएगा। तो ये जो यूरी और स्टेनो टर्म कॉमन रहेंगे, पीछे की चीज़ें बदलेंगी, बस इतने इन चीज़ों को थोड़ा ध्यान रखना है। इसी में अपना दूसरा आ जाता है लाइट।
लाइट के बारे में जो रिलेटेड चीज़ें थी, अपन क्लाइमेटोलॉजी वाला जो सिल्वीकल्चर का था उसमें काफ़ी चीज़ें डिटेल कर चुके हैं कि जैसे लाइट का कंपोनेंट क्या है, मतलब कंपोजिशन क्या है, अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन जो है उससे रिलेटेड। हाँ, एक अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन से याद नहीं है, सिल्वीकल्चर में आपको बताया कि नहीं, जो अपना अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन है इसको डिवाइड करते हैं तीन पार्ट में। इसकी वेवलेंथ होती है ए, बी और सी। अब इसमें एक बार देखना पड़ेगा, शायद सी है जो ज़्यादा हार्मफुल होती है और यही है जिसे एटमॉस्फेयर एब्जॉर्ब कर लेता है। इसे बताने के पीछे रीज़न यही है कि अपने Forestry में तो क्वेश्चन नहीं आते हैं, लेकिन यहाँ इन्वायरमेंट में खासकर जिनका ऑप्शनल है उसमें इस पर क्वेश्चन आए हुए हैं, तो इन चीज़ों को यहाँ देखना होता है। अब जो प्लांट है, एक क्वेश्चन एमपी में भी आया था, ये अक्सर गलत हो गया था। जो प्लांट है जिन्हें बोलते हैं अपन लाइट लविंग प्लांट, मतलब वो प्लांट जिनकी बड़ी बड़ी पत्तियाँ होती हैं और वो अक्सर धूप की तरफ बढ़ते हैं, तो इन्हें क्या बोलेंगे? ये जो है हीलियो। हीलियो टर्म किसको यूज किया जाता है? हीलियो टर्म यूज किया जाता है सन के लिए। अगर आप जियोग्राफी में पढ़ा हो कभी हीलियो, हीलियो स्फेयर मतलब जो सन है, देखो सन में क्या है, हाइड्रोजन हाइड्रोजन मिलके हीलियम बन रहा है, मतलब दो हाइड्रोजन हाइड्रोजन से मिलकर के हीलियम गैस बन रही है और इसी से तो पूरी एनर्जी चल रही सन की। तो वहाँ पर क्या चल रहा है, इनका न्यूक्लियर संलयन चल रहा है। तो सन के लिए जो भी टर्म यूज किया जाता है वो हीलियो टर्म है, वो सन के लिए यूज किया जा रहा है। जैसे हीलियो स्फीयर, या जो अर्थ है वो उसकी टाइप पे घूम रही है तो उसे भी हीलियो, पेरीहीलियन, एपीहीलियन, इस टाइप के टर्म पड़े होंगे कि जब सर जो अपनी अर्थ है वो सन के पास में है या सन से दूर है, एपीहीलियन, पेरीहीलियन, तो इस टाइप की जो हीलियो टर्म है वो सन के लिए यूज किए जाते हैं। यहाँ हीलियोफाइट का मतलब प्लांट, हीलियो मतलब सन, तो मतलब ऐसे प्लांट जो सन की तरफ करते हैं, यानी कि लाइट लविंग प्लांट, ऐसे प्लांट जो अपनी फुल ग्रोथ के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लाइट चाहिए होती है, उन्हें क्या बोलते हैं, हीलियोफाइट। अब यहाँ गलती क्या होती है, क्वेश्चन पूछ लेते हैं, उन्होंने पूछ लिया कि साल्ट वाले, और साल्ट में होता है हेल, हेलो, हेलाइन, हेलो, और यहाँ पर है हीलियो। तो कई बार जो टर्मिनोलॉजी है उसके बीच में गड़बड़ हो जाती है और हमारे पास एग्जाम में इतना टाइम नहीं होता है कि हम उन टर्मिनोलॉजी पर ध्यान दें, और अक्सर इस वजह से हमारे क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। वही क्वेश्चन एक घंटे बाद देखोगे आपको समझ में आ जाएगा कि ये है क्या, लेकिन उस टाइम पे थोड़ी गड़बड़ी हो जाती है। तो ये जो छोटे-छोटे गेम है शब्दों की, इन पर ध्यान रखना है। सियोफाइट को पहले से आप जानते हो कि जो छाया प्रिय है या ईटियोलेशन है, यानी कि अगर किसी प्लांट को लाइट ना मिले लंबे टाइम तक तो उसके जो क्लोरोफिल है वो ब्रेक हो जाता है और वो टूटने लगता है। फोटोसिंथेटिक एक्टिव रेडिएशन वगैरह, ये सारी चीज़ें जो हैं जिन्हें अपन काफ़ी पहले से डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पर दो बातों को डिस्कस कर लेते हैं, एक होता है फोटोसिंथेसिस और दूसरा है कीमोसिंथेसिस, क्योंकि पॉसिबिलिटी कि आप में से ज़्यादातर लोग फॉर यानी कि जो बायोलॉजी बैकग्राउंड है उससे नहीं होंगे। बहुत सारे प्लांट हैं जो अपना फूड किससे बनाते हैं, लाइट के थ्रू, मतलब लाइट से फोटोसिंथेसिस करके वो फूड सिंथेसिस कर लेते हैं, खासकर ग्लूकोज। लेकिन बहुत सारे बैक्टीरिया हैं या बहुत सारे ऐसे एनिमल जो लाइट के ऊपर डिपेंड नहीं है, वो क्या करते हैं कि जैसे कोई रॉक है, रॉक से केमिकल जो है उनके थ्रू अपनी एनर्जी बना लेते हैं, तो इसके केमिकल जो है उससे रिलीज करते हैं। वहाँ पर जो है वो ऑक्सीजन की जगह सल्फ़र को यूज करते हैं। जैसे सल्फ़र बैक्टीरिया जो होते हैं वो वो जो अपनी एनर्जी है वो केमिकल प्रोसेस के थ्रू निकालते हैं, मतलब ग्लूकोज वो भी बनाएंगे बट वो केमिकली बनाएंगे। तो जो अपनी रॉक है जिनमें मिनरल्स हैं, जो एनर्जी पार्टिकल हैं, उनको वो कंज्यूम कर जाते हैं, तो उसे बोलते हैं कीमोसिंथेटिक। तो इस टाइप से दो प्रोसेस हो जाती हैं यहाँ पर। और ये है एक टर्म और है फोटोकाइनेसिस। फोटो का मतलब लाइट, काइनेसिस का मतलब होता है काइनेटिक मतलब मूवमेंट। ये जैसे कि बहुत सारे प्लांट हैं, प्लांट में क्या होता है कि आप जिधर को जिधर से लाइट दे रहे होंगे प्लांट उधर की तरफ, जो आपने सूर्यमुखी को देखा होगा, सन जब ये सुबह होगा तो सूर्यमुखी जो फ्लावर है वो सन की डायरेक्शन में ही रहता है पूरे दिन। तो इसका मतलब क्या है कि उसके जो फ्लोर फ्लावर का जो मूवमेंट है वो सन की डायरेक्शन में रहेगा, मतलब उसमें मूवमेंट हो रहा है, तो उसे क्या बोलेंगे, फोटोकाइनेसिस। एनिमल में भी होता है कि जब टेम्परेचर बढ़ता है तो ज़्यादा टेम्परेचर से कम टेम्परेचर की तरफ भागने लगते हैं, इसे भी फोटोकाइनेसिस का मान लेते हैं, मतलब होता ही है। अब ये लाइट के बाद आता है टेम्परेचर, क्लाइमेटिक फैक्टर में ही है, इसमें आपको थर्मोपीरियोडिज्म वगैरह सारी चीज़ें पहले से बता चुके हैं। अब यहाँ पर इन्वायरमेंट वाले पार्ट में अपने जो मतलब का है जिसे पहले नहीं डिस्कस किया गया वो है टेम्परेचर के बेस पे प्लांट और एनिमल का क्लासिफिकेशन। ये क्लासिफिकेशन से कई बार क्वेश्चन आ चुके हैं, खासकर हेकिस्टोथर्म। या टेम्परेचर के लिए प्लांट को चार टाइप में डिवाइड किया गया। एक है मेगाथर्म, मेगा का मतलब बड़ा, इसका मतलब ट्रॉपिकल जो वाले, जो ट्रॉपिकल रैन फॉरेस्ट या ट्रॉपिकल बेल्ट वाले जो रीजन के हैं, यहाँ से ऐसे ले लो, ये अगर अर्थ ले लो तो ये जो ट्रॉपिकल वाले रीजन बेल्ट है यहाँ की वो प्लांट है जिनको द टेम्परेचर मिलते हैं, तो इन्हें बोलते हैं मेगाथर्म। इसके बाद जो सब ट्रॉपिकल वाले हैं इन्हें थोड़ा कम है, मतलब थोड़ा कम डाउन हुआ, तो इन्हें बोलते हैं मीजोथर्म। फिर आते हैं अपने टेम्परेट वाले, टेम्परेट में जैसे कॉनिफर्स वगैरह आते हैं, इन्हें बोलते हैं माइक्रोथर्म। लेकिन ध्यान रखना है इसमें जो एल्पाइन आएगी जहाँ पर बर्फबारी पड़ी रहती है, स्नोफॉल पड़ी, स्नोफॉल हो रखी है, एक कॉनिफर्स नहीं स्नोफॉल वगैरह, जहाँ से जैसे कि अपना टुंड्रा वाले हैं या अपनी पहाड़ियों पर बहुत डीप हिमालय में अंदर चले जाओ जहाँ बर्फबारी हो रखी है, तो वह उन लोगों को बोलते हैं हेकिस्टोथर्म। देखो थर्म का मतलब होता है टेम्परेचर, हेकिस्टो, तो ये टर्म याद रखना हेकिस्टोथर्म। ये बर्फ़ के लिए दो टर्म और यूज करते हैं, क्रायोस्फीयर या क्रायोलॉजी, इस टाइप की चीज़ें भी है। तो क्रायो भी टर्म जो है वो टेम्परेचर के लिए यूज किया जाता है, खासकर नीचे। तो कई बार आपने देखा सुना होगा क्रायो प्रिजर्वेशन, मतलब क्रायो का मतलब लो टेम्परेचर और प्रिजर्वेशन मतलब संरक्षण।
तो जब बहुत ही माइनस टेम्परेचर पर को लंबी मतलब किसी चीज़ को लंबे टाइम तक अगर हमें प्रोटेक्ट करके रखना है तो फिर वो क्रायो प्रिजर्वेशन में जाते हैं अपन। ये तो रहे प्लांट के, इनमें ध्यान रखना है, इसमें हेक्स्टोथर्म कई बार पूछा जा चुका है। इसके बाद आता है यहाँ एनिमल के बारे में, तो एनिमल में वही आता है यूरोथर्म और स्टेनोथर्म। यूरिथर्म मतलब वो एनिमल जो बहुत सारे टेम्परेचर की रेंज तक सर्वाइव कर लेते हैं, मतलब वो पंद्रह डिग्री सेल्सियस पे भी रह लेते हैं और पैंतालीस डिग्री पे भी। ऐसा क्यों रह लेते हैं? क्योंकि उनकी बॉडी का जो टेम्परेचर है वो इन्वायरमेंट से फ़र्क नहीं पड़ता। वो अगर इन्वायरमेंट ठंडा हो गया तो वो कप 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 लेते हैं अपने आप को, शिवरिंग कर लेते हैं और अपने बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन कर लेते हैं। और अगर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो गया तो ये क्या करेंगे, पसीना स्वेटिंग करके अपने बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन कर लेते हैं। तो इस वजह से ये बहुत वाइड रेंज के टेम्परेचर में सर्वाइव कर लेते हैं। ऐसा भी नहीं कि एक्सट्रीम में इन्हें आग में घुसेड़ दो, लेकिन ऐसा नहीं, लेकिन तब भी एक हद तक काफ़ी बड़ी रेंज में ये सर्वाइव कर लेते हैं, जैसे अपन होमोसेपियंस है, इंसान है। तो इसलिए हमें क्या बोला जाता है, हमें बोला जाता है यूरीथर्म। इसके साथ हमें एक और बात बोले, टर्म यूज किया जाता है जिसे बोला जाता है वार्म ब्लडेड। वार्म ब्लडेड मतलब गर्म खून के। क्यों? क्योंकि अपने खून का या ब्लड का जो टेम्परेचर है वो लगभग पैंतीस छत्तीस जो भी डिग्री सेल्सियस है वो ऑलमोस्ट वही रहता है। हमारे टेम्परेचर में कोई खास फ़र्क नहीं पड़ता है, हम मेंटेन कर लेते हैं। तो हमारा पैंतीस छत्तीस भी है तो वो गर्म ही हुआ है कंपेयर टू दूसरा जब और आगे देखा जाएगा। और दूसरा एक टर्म यूज किया जाता है जिन्हें बोलते हैं एंडोथर्मल। एंडो का मतलब अंदर, थर्म का मतलब टेम्परेचर, मतलब इनके जो अंदर का टेम्परेचर है वो एक सेम सेम रहता है, इन्हें ये बाहर के टेम्परेचर से इन्हें फ़र्क नहीं पड़ता, इनके अंदर का एक अलग है, यानी कि ये एक होम्योस्टेसिस कंडीशन में रहते हैं। होम्योस्टेसिस मतलब हमारा जो अंदर का जो सिस्टम है वो आपस में मेंटेन बना रहता है, कुछ भी बाहर से कोई भी कुछ भी कर दे, लेकिन ये आपस में अपने आप को, अपने इंटरनल एनवायरनमेंट को मेंटेन करके रखते हैं, तो इसे बोलते हैं होम्योस्टेसिस। दूसरा, इसमें कौन कौन से आएंगे, जैसे कि अपनी बर्ड्स हैं, एनिमल्स हैं, मतलब आपने पांच पढ़े होंगे, फिश, एम्फीबिया, रेप्टाइल, बर्ड्स और मैमल्स। तो इसमें जो बर्ड्स और मैमल्स हैं वो आते हैं इसमें वार्म ब्लडेड में। इसका एक एग्जाम्पल है, आपको देखो इंसानों का तो याद रहेगा, कई बार लोगों को कंफ्यूज हो जाता है कि बर्ड्स जो अपनी पक्षी हैं वो वार्म ब्लडेड हैं या नहीं है। आपने अक्सर देखा होगा कि जो ऑयल स्पिल होता है उसमें सबसे ज़्यादा जो डेथ होती है वो बर्ड्स की होती है। आखिर क्यों होती है? क्योंकि बर्ड्स जो जहाँ खासकर कौन सी बर्ड्स जो पानी में डुबकी लगा के मछली पकड़ के वापस उड़ जाती हैं। तो होता क्या कि जब पानी में ये डुबकी लगाती हैं तो पानी की सरफेस पे जब ऑयल स्पिल हो रखा होता है तो वहाँ पर पूरा तेल फैला होता है सरफेस पे। तो जैसे ये पानी में ऊपर से हवा से एकदम आकर के जब डुबकी लगाती हैं तो जो वाटर है वो इनके बालों के ऊपर से एक लेयर बना लेता है, बिल्कुल जैसे ये अंदर गए तो वाटर ने एक कवर बना ली इनके ऊपर से। तो जो वाटर की कवर है उससे क्या होता है कि इनके जो हेयर हैं वो आपस में चिपक गए एक टाइप से प्लास, मतलब एक कवर बना लिया, कवर अप हो गया, बाल आपस में चिपक गए। तो जब ये एनिमल जो है यानी कि जो बर्ड है वो पानी में से जब बाहर निकलेगी, मछली को पकड़ के जब हवा में उड़ेगी, तो उड़ने से क्या होता था, नॉर्मल कंडीशन में क्या है कि जो हवा है, जब ये एनिमल जो बर्ड है अपनी जब उड़ेगी तो इसको एनर्जी होगी, लगेगी, एनर्जी लगेगी तो ये अंदर से हीटअप होगी। जैसे आप दौड़ते हो तो आपका बॉडी टेम्परेचर बढ़ता है, तो बर्ड्स का भी बॉडी टेम्परेचर बढ़ता है। तो हवा जो जा रही थी बालों के अंदर में से वो ठंडी कर रही थी, उसकी बॉडी टेम्परेचर को ठंडी कर रही थी। लेकिन ये जो ऑयल था इसने बालों को आपस में मिला करके एक बिल्कुल कवर अप बना लिया। तो इससे जो एयर है वो उनके शरीर तक पहुँच नहीं पाती है, जिससे उनका जो जो बॉडी टेम्परेचर है वो बढ़ता रहता है और वो कंट्रोल नहीं कर पाते। और इसका रिजल्ट ये होता है कि टेम्परेचर जैसे ही एक लिमिट से ज़्यादा हो गया, उनके शरीर का जो होम्योस्टेसिस है वो गड़बड़ा जाता है और वो बेहोश हो जा बेहोश हो जाते हैं और पानी में गिर जाते हैं और डेथ हो जाती है उनकी डूबने से। तो इस टाइप कहने का मतलब है कि जो एनिमल है उनके जो टेम्परेचर है वो खुद को मेंटेन करते हैं बर्ड्स वाले, वो बाहर के एनवायरनमेंट के टेम्परेचर से उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता। दूसरा है स्टेनोथर्म, ये वो है जो जिनका जो टेम्परेचर है वो बाहर के एनवायरनमेंट से मेंटेन होता है, क्योंकि ये एक लिमिट से ज़्यादा अपने टेम्परेचर को मेंटेन नहीं कर पाते हैं। जिसमें आती हैं मछलियाँ हैं, फ्रॉग हैं, फिशीज है, एम्फीबिया और कुछ रेप्टाइल। रेप्टाइल बीच में आते हैं, यूरिथर्म और स्टेनोथर्म के बीच में है। इसमें मेनली जो आती हैं वो आती हैं फिश और एम्फीबिया। फिश में जो कौन सी हैं, जो अपनी मछली आ जाती है। एम्फीबिया में क्या है, जैसे फ्रॉग वगैरह है, वो वो चीज़ें जो फ्रॉग है वो इसमें आ जाते हैं। रेप्टाइल में आते हैं स्नैक वगैरह। स्नैक वगैरह की एक लिमिट है, लेकिन वो कर लेते हैं, लेकिन वो एक लिमिट में कर पाते हैं। तो ये है स्टेनोथर्म। ये कम है। अब होता क्या कि जैसे ही एक लिमिट से ज़्यादा हो जाता है तो फिर ये वो एरिया छोड़ के भाग जाते हैं। तो क्योंकि ये मेंटेन नहीं कर पाते हैं तो जैसे टेम्परेचर का डाउन हो गया तो इनका बॉडी टेम्परेचर भी डाउन हो जाता है। तो इसे इसलिए इन्हें बोलते हैं पोइकिलोथर्मिक या कोल्ड ब्लडेड, या इनका टेम्परेचर बाहर से मेंटेन होता है इसलिए इसे बोलते हैं एक्टोथर्मल, बाहर। अब यहाँ पर इनके से रिलेटेड ये जो अपन को टेम्परेचर से करना था वो हो गया। टेम्परेचर पे इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते हैं। एक और है कि यहाँ पर चार पांच लोग बीच में कूद पड़े, क्योंकि एक इशू चल रहा था कि आखिर ऐसा क्यों है कि कोल्ड एरिया के जो एनिमल है उनकी बॉडी साइज, बॉडी का जो साइज है वो ज़्यादा है। यानी कि जैसे पोलर बियर ले लो तो बियर आपके यहाँ, ब्लैक बियर आपके यहाँ है, पोलर बियर उधर है। तो जो पोलर बियर है उसका जो साइज है वो अपने यहाँ के ब्लैक बियर से थोड़ा ज़्यादा होता है, जो अपना स्लॉथ बियर बोलते हैं ब्लैक वाले को। तो स्लॉथ बियर से पोलर बियर का जो साइज है वो ज़्यादा है। उसकी जो नंबर ऑफ वर्टिब्रा, जो पीछे अपनी वर्टिब्रल कॉलम होती है यानी कि रीढ़ की हड्डी होती है, तो उसमें नंबर ऑफ वर्टिब्रा जो हड्डियां हैं वो कोल्ड कोल्ड वाले में ज़्यादा होती हैं। मछलियों में भी जो कोल्ड वाली मछलियाँ उनमें ज़्यादा होती हैं। आपने देखा होगा बड़ी वाली जो व्हेल मछली है तो वो व्हेल कहाँ मिलती है? पोलर रीजन में। क्यों? और पोलर रीजन की मछलियाँ क्यों बड़ी होती हैं? तो उसके पीछे कुछ रीजन होंगे। तो ऐसे ही चार पांच बगड़ बिल्ले आए, इन्होंने अपनी थ्योरी दी।
कि भाई ऐसा क्यों होता है कि कोल्ड रीजन में ज़्यादा होता है, वार्म रीजन में कम होता है। तो अपने इनके ज़्यादा थ्योरी के डिस्कशन में नहीं पढ़ना, अपने लिए पर्पज़ का क्या है। इसे सिंपलिसिटी में मतलब याद रखने का तरीका क्या है कि ये अपने एक बना लिया छोटा सा जानवर और ये इसकी बना ली बॉडी। तो पहला ये है, पहला है बर्गमान। बर्गमान मतलब बॉडी। बर्गमान बर्गमान ये बोलता है कि जो चाहे आपके बर्ड्स हों या मैमल्स हों, जो कोल्ड रीजन के हैं उनके जो बॉडी साइज होता है वो थोड़ा बड़ा होता है, जबकि जो वार्म रीजन के हैं उनका बॉडी साइज है वो छोटा होता है। अब तुमको याद ये रखना है कि बर्गमान का जो रूल है उसके हिसाब से क्या है कि कोल्ड रीजन वालों की बॉडी साइज है वो बड़ा है और वार्म रीजन वालों के कम है। तो याद क्या रखना है, यानी कि कन्फ्यूजन क्या है कि सीधा सेंटेंस लिखा होता है और अपन को बताना होता है कि किसका रूल है, बर्गमान का है, जॉर्डन का है, एलन का है, इनका है, उनका है, फलाने ठिकाने चलते रहते हैं। तो यहाँ हमारा लिंक होना चाहिए कि बर्गमान का बॉडी से रिलेशन है। तो बर्गमान का रूल जो था वो बोलता था कि बॉलन जो बॉडी साइज है वो कोल्ड वालों का बड़ा होता है कंपेयर टू वार्म एरिया वालों का। बीच में आए एलन। एलन का मतलब होता है पिन्ना, ये कान हो गया, इसे ए पक कर दो। एलन बोलते हैं कि ये जो बॉडी अपेंडेजेस हैं, जैसे कि कान है, पूंछ है, हाथ है, मतलब जो जैसे जो एनिमल है उनके फ्लिपर वगैरह हैं, जो हाथ वगैरह जैसे उनके मॉडिफाइड है। तो बोला जो कोल्ड वाले हैं उनकी ये जो छोट ये जो कान है, हाथ वगैरह है, ये चीज़ें हैं वो छोटी होती हैं। क्यों? क्योंकि अगर बड़ी होंगी तो उनका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा लॉस होगा और कोल्ड रीजन वो टेम्परेचर को मेंटेन नहीं कर पाएंगे। तो उनके जो बॉडी अपेंडेजेस हैं वो छोटे होते हैं कंपेयर टू जो वार्म रीजन के हैं। इनके जो बॉडी के जो अपेंडेजेस हैं वो बड़े साइज के होते हैं। क्यों? क्योंकि इन्हें बड़े होंगे तो ये आसानी से अपने अंदर के जो टेम्परेचर को है उसे हीट लॉस कर लेंगे। तो एलन जो रूल है वो रिलेटेड है बॉडी के अपेंडेजेस से। थर्ड है, अगर आपको सर्दी लगती है जाड़े में तो आप क्या कपकपी छूटेगी? तो ये कपकपी छूटेगी मतलब कौन है? जॉर्डन। तो जॉर्डन रूल ये है, इनका कहना था कि जॉर्डन से याद रखना है आपको वर्टिब्रल कॉलम से। इनका कहना था कि जो फिशेस हैं जो कोल्ड रीजन वाली हैं उनमें ज़्यादा वर्टिब्रा होती हैं कंपेयर टू वार्म वाले से रिलेटेड। तो यहाँ जॉर्डन है, बर्गमान रूल है, एलन रूल है, ये तीन तो याद रखना ही होता है। उसके साथ में ग्लॉगर और रस्सेल, इसमें ग्लॉगर तक याद रख लो, ये रस्सेल ऐसा है कि याद हो जाए तो ठीक है, नहीं हो जाए तो भाड़ में जान दो उसे।
फिर अपने जैसे विंड है, एटमॉस्फेरिक ह्यूमिडिटी, आपको ह्यूमिडिटी के तीन टाइप बताए थे, रिलेटिव ह्यूमिडिटी, एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी और स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी। तो वो चीज़ें आपने वहाँ पर देख ली थी, अपने सिल्वीकल्चर में हो चुकी थी, तो उन्हें चीज़ें देखने की ज़रूरत है नहीं। एक आता है एटमॉस्फेरिक कंपोजिशन, तो वहाँ पर आपसे अगर कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा तो एक तो आपने देखा था कि सॉइल का, यहाँ पर ये तो एटमॉस्फेयर का है और दूसरा सॉइल वाला है। सॉइल साइंस में आपको बताया था दोनों के बीच में कंपेयर, तो कौन सी चीज़ कहाँ कम होती है। यहाँ पर जैसे जो सी ओ टू है वो पॉइंट जीरो थ्री पुराना डाटा है, लेकिन अब वो लगभग पॉइंट फोर के आसपास, पॉइंट फोर टू की समथिंग चला गया है। तो इस डाटा को भी याद रख सकते हो क्योंकि कोई भरोसा नहीं है कि एग्जामिनर किस टाइप की का सेटर है। अगर वो थोड़ा डाटा से अपडेटेड है तो हो सकता है कि वो ये ऑप्शन में डाल दे। अपना जो बेसिकली क्वेश्चन कई बार जो आता है वो सॉइल की और एटमॉस्फेयर की जो सी ओ टू बैलेंस है उससे रिलेटेड है। दूसरा यहाँ पर आर्गन वगैरह वन परसेंट बनाता है। अब ये चीज़ें क्या है, इन्हें पूछते इसलिए नहीं है क्योंकि ये ऑलमोस्ट इतनी कॉमन चीज़ें हैं कि हर छोटे छोटे बच्चे को पता होती है। फिर अब क्योंकि एटमॉस्फेरिक है तो फिर एटमॉस्फेयर में जो अपनी डिफरेंट लेयर्स हैं उनकी स्टडी कर लेते हैं। तो ये सारी चीज़ें ऐसी हैं कि आप काफ़ी लंबे टाइम से पढ़ रहे हो तो उनकी कोई वो होती नहीं है। यहाँ पर जो है जैसे ट्रोपोस्फेयर है, ट्रोपोस्फेयर के बाद जो लेयर आती है वो है क्या, ट्रोफोपाउच, फिर स्ट्रेटोस्फेयर, फिर स्ट्रेटोपाउच, फिर मीजोस्फेयर, फिर मीजोपाउच। अब अपने जो क्वेश्चन है वो क्या होगा, ज़्यादातर क्वेश्चन जो आते हैं कि जो ओजोन लेयर है वो स्ट्रेटोस्फेयर में है, या फिर ट्रोपोस्फेयर में टेम्परेचर गिरता है, फिर वो बढ़ेगा, फिर गिरेगा, फिर बढ़ जाएगा। तो एक तो क्वेश्चन ये आएगा कि एटमॉस्फेयर में जो सबसे कम टेम्परेचर मिलता है वो कहाँ पर मिलेगा। तो सबसे कम टेम्परेचर देखो यहाँ पर भी है, लेकिन सबसे कम टेम्परेचर जो है वो मीजोपाउज पे मिलेगा। कहाँ पर, मीजोपाउज पे। या फिर अगर मीजोपाउज ना मिले तब फिर अपने पास यहाँ पर जो ट्रोफोपाउज है वो ऑप्शन में आता है, अगर वो ना मिले तभी अपन लगाएंगे। इसके बाद फिर टेम्परेचर बढ़ने लगता है तो यहाँ ओजोन लेयर वगैरह है। दूसरा ज़्यादातर लोगों को कन्फ्यूजन कहाँ होता है इनकी में कि ट्रोपोस्फेयर सबसे नीचे वाला है या स्ट्रेटोस्फेयर नीचे वाला है, ये थोड़ा दिक्कत आती है। तो देखो अपन पढ़ते हैं टोपोग्राफी, कहीं भी टोपोग्राफी मतलब क्या, ज़मीन का कैसी है, कहाँ पहाड़ियाँ हैं कहाँ नीचे। तो टोपोग्राफी मतलब टी यानी कि नीचे की, तो नीचे वाला ही है वही वही टी वाला है, यानी कि ट्रोपोस्फेयर वही है। ये सारी इसमें चीज़ें चलती रहेंगी। एक इसका आता है कि जैसे ट्रोपोस्फेयर कितना है, तो ट्रोपोस्फेयर जनरली आठ से सोलह किलोमीटर के आसपास माना जाता है। सोलह कैसे, क्योंकि इसका कोई टाटा कंपनी ने फिक्स डायमेंशन नहीं दे रखी है। ये गर्मियाँ पड़ी तो ट्रोपोस्फेयर थोड़ा बढ़ जाता है ऊपर, क्योंकि ट्रोपोस्फेयर कोई फिक्स डाटा नहीं है।
ट्रोपोस्फेयर, इसका सेंस होता है कि वो लेयर जहाँ पर टर्म, टर्बिडिटी या टर्मोइल है, यानी कि एयर जो है उसमें मूवमेंट है। तो जहाँ एयर में मूवमेंट है जिस लेवल तक, वो ट्रोपोस्फेयर के अंडर आ जाता है, और जहाँ ये मूवमेंट रुक गया उसे पाउच बोल दिया। फिर इसके बाद हम स्ट्रेटोस्फेयर मान लेते हैं। अब क्योंकि जो गर्मियों का सीजन है, जब ट्रॉपिक में गर्मियाँ आते हैं, मतलब ट्रॉपिकल रीजन में जब गर्मियाँ आती हैं, तो वहाँ पर नीचे से जब हीटअप आता है तो ये थोड़ा ऊंचाई तक चला जाता है। तो उस टाइम पे जो ट्रोपोस्फेयर है वो 16-17 किलोमीटर तक चला जाता है। जबकि यही सर्दियाँ जब आएंगी तो अपने इंडिया के ऊपर जो ट्रोपोस्फेयर है तो सर्दियों के टाइम पे वो 16 किलोमीटर ना होकर के बारह बारह के समथिंग आ जाता है, 12 किलोमीटर के आसपास। तो इस टाइप से ऊंची नीचे टेम्परेचर के हिसाब से चलती रहती है। फिर स्ट्रेटोस्फेयर में जो आता है वो 16 से 50 किलोमीटर है, ये 50 से 80 किलोमीटर है। इस चीज़ को ध्यान रखें क्योंकि कुछ जगह है ये जो किलोमीटर का जो वेरिएशन है ये कुछ गड़बड़ हो रखा है कुछ बुक्स में। मीजोस्फेयर के बाद अपना लास्ट का है थर्मोस्फेयर, जिसमें अपन आयनोस्फेयर बोल देते हैं। आयनोस्फेयर से ये क्वेश्चन ये होता है कि जो अपने जितने भी कम्युनिकेशन है, जो रेडियो कम्युनिकेशन है, उनके लिए हम ये आयनोस्फेयर ही स्टडी करते हैं। अब आयनोस्फेयर में आपके और भी क्वेश्चन हो सकते हैं, इसमें जो एफ लेयर है, एच लेयर है, जी लेयर है। अब ये सारी चीज़ें की हमें यहाँ स्टडी की ज़रूरत नहीं है, खासकर ये अपने जो फॉरेस्ट Ecology में जिनका एनवायरमेंटल साइंस है वो वो लेयर पे थोड़ा ध्यान दे सकते हैं, खासकर जिनका थोड़ा जियोग्राफ जियोलॉजी टाइप का जो पार्ट है, जियोग्राफी वाला पार्ट भी जो इसमें आता है कुछ इन्वायरमेंटल जियोग्राफी समथिंग, तो उस वाले हिस्से में थोड़ा ध्यान देना पड़ता है, ज़्यादा की ज़रूरत है नहीं। दूसरा, एक बार कई बार क्वेश्चन आते हैं कि होमोस्फेयर और हेट्रोस्फेयर क्या है, तो ये चीज़ें अपने मतलब की हैं कि देखो स्टार्टिंग से लेके 100 किलोमीटर के आसपास तक का जो एटमॉस्फेयर है अपना, इसका कंपोजिशन जो है वो ऑलमोस्ट एक सही चलता है, छोटा थोड़ा बहुत चेंजेबिलिटी होती है लेकिन ऑलमोस्ट एक सही रहता है, तो इसलिए हम इसे बोल देते हैं होमोस्फेयर। बाद में क्या होता है कि कंपोजिशन में बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ जाता है, फिर बाद में आपको मिलेंगे नाइट्रोजन की लेयर, अदर अदर गैस के हिसाब से लेयर मिल जाती है। तभी तो मैंने आपसे बोला कि फिर बाद में आएंगी D layer, E layer, F layer, इस टाइप की जो लेयर लेयर शुरू हो जाती है इनके मॉलिक्यूल से, तो इसलिए बाद के लिए जो है उन्हें बोलते हैं हेट्रोस्फेयर। यहाँ पर एडेफिक फैक्टर यानी कि जो अपना क्लाइमेटिक वाला है वो कंप्लीट हो चुका है। अब आता है अपना मिट्टी वाला, यानी कि एडेफोलॉजी में जहाँ अपने वहाँ पर पढ़ रखा था या सॉइल साइंस में पढ़ चुके हैं, तो यहाँ पर भी अपने बेसिकली वो सॉइल साइंस और अपनी सिल्विकल्चर का एडेफिक वाली चीज़ें हैं। यहाँ पर कुछ वो चीज़ों को मतलब ऐड किया गया है जो वहाँ पर छूट गई थी, यानी कि वो वहाँ पर नहीं कवर कर पाई तो उन्हें यहाँ पर कवर कर लिया। जैसे कि एक तो है एडेफोलॉजी, पीडोलॉजी ये अपन पहले से जानते हैं। फिर सॉइल में जो वाटर है उसके चार टाइप होते हैं, hygroscopic, capillary water, gravitational वाटर और केमिकली बॉन्ड वाटर, ये सारी चीज़ों को पहले से अपन डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पर कुछ चीज़ें और होती हैं, जैसे कि ज़मीन के अंदर टोटल वाटर है, तो यहाँ कई बार आपको ऐसे पढ़ने में आता है होलार्ड, चीसार्ड, ई कार्ड, ये क्या है, फील्ड कैपेसिटी क्या है, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी क्या है, या परमानेंट विल्टिंग पॉइंट क्या है। तो इस टाइप के टर्म है। अब इसे कैसे समझो, <clears throat> एक मिट्टी का एक स्लॉट ले लो, यानी कि पीडॉन ले लो, या ऐसे समझ लो कि आप कहीं गए आसपास और वहाँ से एक मीटर बाय एक मीटर बाय एक मीटर, मतलब एक इसको रेक्टेंगुलर फॉर्म है इस टाइप का एक मिट्टी का एक स्लाइस काट के लेके अपने घर पे आ गए। आपने इसे टेबल पर रखा और इसमें आपने दो बाल्टी पानी डाल दिया। पानी इतना डाला कि इस, ये पानी बाहर ना निकले, इसने पूरे पानी को होल्ड कर लिया। ठीक है, तो अब पहला टर्म वो होता है वो है होलार्ड। होलार्ड का मतलब वो वाटर जो इस पूरी मिट्टी के अंदर है। अब होलार्ड में से वो वाटर अगर जो यहाँ पर अगर प्लांट लगा दो, वो प्लांट उसे यूज कर सके। जिस वाटर को प्लांट यूज कर सकता है, मतलब वो उसे चूस सकता है, उसे बोलते हैं चीसार्ड। मतलब जिसे प्लांट चूस सकता है वो है चीसार्ड। क्योंकि इसमें भी जो वाटर है, जो अपनी मिट्टी है, इसके अंदर जो वाटर है उसमें बहुत सारा ऐसा हो सकता है कि जो केमिकली बॉन्ड होगा, क्योंकि प्लांट तो जनरली कौन सा वाटर यूज करता है, कैपिलरी। इसके अलावा जो तीन टाइप के वाटर उन्हें तो यूज कर नहीं सकता। तो जो प्लांट ने जिसे चूस लिया वो है चिसार्ड, और जो रिमेनिंग वाटर है जिसे प्लांट यूज नहीं कर पाता उसे बोलते हैं ई कार्ड। और चिसार्ड और ई कार्ड दोनों को मिला के यानी कि जो टोटल या कंप्लीट वाटर जो है उसे बोलते हैं होलार्ड। इसके अलावा एक टर्म होता है फील्ड कैपेसिटी, यानी कि कोई भी जो फील्ड है वो कितनी मॉइस्चर को होल्ड कर सकता है। जैसे आपने इस पर दो बाल्टी पानी डाल दिया, यहाँ पर कुछ भी नहीं बग रहा है, इसने होल्ड कर लिया। आपने दो बाल्टी और डाल दिया, हो सकता है सपोज इसमें थोड़ा बहुत गिरा, एक बाल्टी और डाल दोगे तो ये आप होल्ड नहीं कर पाएगा, पूरा का पूरा पानी बाहर नीचे से रिस करके आ जाएगा। यानी कि ये अपना जो मिट्टी का स्लॉट था, स्लाइस जो था, इसकी कैपेसिटी है चार बाल्टी पानी को पकड़ के रखने की। तो यानी कोई भी जो सॉइल का जो प्रोफाइल है वो कितने वाटर को पकड़ के रख सकता है। अब वो रखेगा कैसे, वो उसके अपने तरीके हैं कि कुछ कैपिलरी में भर देगा, कुछ हाइग्रोस्कोपिक होगा, कुछ केमिकल बॉन्ड होगा, इस टाइप से वो उसे होल्ड करके रखेगा। तो वो उसकी है फील्ड कैपेसिटी, या बोल सकते हो उसी को कि वाटर होल्डिंग कैपेसिटी के कितने वाटर को वो होल्ड कर पाता है, क्योंकि जो उसकी होल्डिंग से बाहर चला गया वो नीचे ग्रेविटी में चला जाता है, ग्रेविटेशनल वाटर। अब क्योंकि प्लांट के साथ आपको पहले भी बताया होगा कि विल्टिंग के इश्यू रहते हैं, कि प्लांट जो अपने हैं कि ज़मीन में अगर मिट्टी कम पड़ जाए तो प्लांट सूख जाते हैं, इसे अपन बोलते हैं विल्टिंग। अब विल्टिंग के साथ क्या होता है कि देखो मिट्टी में जो पानी है वो अगर सफिशियंट है तो प्लांट आराम से उसे एब्जॉर्ब करते रहते हैं। जैसे जैसे प्लांट उसे मतलब मिट्टी में पानी कम होता जाता है, प्लांट को उसे खींचने में जो एनर्जी है या फोर्स है वो ज़्यादा लगाना पड़ता है। एक टाइम आता है जब मिट्टी भी पानी को खींच रही होती है और प्लांट भी अपनी तरफ खींच रहा होता है। जब दोनों के बीच में एक ऐसा टाइम आ जाता है, एक ऐसा प्रेशर आ जाता है जिस पे जो प्लांट का जो खींचना है वो पॉसिबल नहीं हो पाता, दोनों साइड का फोर्स बराबर होता है, कोई नहीं हार रहा होता है, और फिर फाइनली जब प्लांट है उसे पानी नहीं मिल पाता और वो मुरझा जाता है। इसे बोलते हैं विल्टिंग पॉइंट। ये होता है 1.5 मेगा पास्कल। अब ये माइनस का क्या मतलब है? माइनस निगेटिव का सेंस यहाँ ये नहीं है कि कोई निगेटिव पॉजिटिव चल रहा है। निगेटिव का मतलब कि ये प्लांट जो है उसकी अपोजिट डायरेक्शन में, यानी कि ज़मीन की तरफ है। तो एक तो ये होता है कि फील्ड कैपेसिटी पे ये कितना प्रेशर होता है, तो उसे बोलते हैं पॉइंट जीरो वन मेगा पास्कल। और विल्टिंग पॉइंट जो होता है वहाँ पर 1.5 मेगा पास्कल पे इतने प्रेशर पे ये विल्टिंग शो कर देता है। तो ये दो प्रेशर हैं, उन्हें याद रख लेना। अब सॉइल के टाइप जैसे डिसाइड किए गए, यहाँ पर कुछ इस टाइप से नोट नोट करके आपको बता दिया गया है। सॉइल के टाइप हैं कि अगर रनिंग वाटर से जो सॉइल है अपनी जो नहीं जलोढ़ मिट्टी बोलते हैं, अगर ग्रेविटी ने किया तो उसे कोलुवियल बोल दिया, हवा से आई तो उसे जैसे अपन एलोड़ जलोढ़ इस टाइप के हिंदी में टर्म बोलते हैं, तो यहाँ विंड से जो होती है उसे बोलते हैं इओलियन सॉइल। इस टाइप की चीज़ें हैं वो चलती रहती हैं। इसी में आगे आएगा सॉइल की ऑर्गेनिक मैटर, जहाँ पर आपको मैंने सॉइल में बताया था ह्यूमस के बारे में। यहाँ पर वो वही है कि जब अपने पास लीफ लिटर गिरा तो उसे अपन बोलते हैं लिटर, फिर आगे चलेगा तो वही बन जाएगा डफ, और आगे चलता है तो वही बन जाता है ह्यूमस। फिर ह्यूमस के यहाँ चार टाइप होते हैं, बेसिकली अपन चार होते हैं, लेकिन अपन वहाँ पर दो में काम चला लेते हैं, एक मोर ह्यूमस एक मल ह्यूमस। ये जो चारों हैं इन्हें पढ़ना ही है क्योंकि इससे क्वेश्चन आ ही जाते हैं, अक्सर क्वेश्चन इससे आ जाते हैं। ह्यूमस के बाद ज़्यादा कुछ होता नहीं है इसमें। फिर अपने माइक्रो ऑर्गेनिज्म, माइक्रोफ्लोरा, मैक्रोफ्लोरा जो है दोनों ही है, फ्लोरा और फोना, तो दोनों ही में मैक्रो और माइक्रो का जो क्लासिफिकेशन है, क्योंकि इस पर भी आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे कि कौन माइक्रो है कौन मैक्रो है। इसमें याद ये रखना कि जैसे फंजाई है, फंजाई माइक्रोफ्लोरा के अंडर है, मतलब मैक्रोफ्लोरा के अंदर, क्योंकि फंजाई काफ़ी बड़ी साइज़ की होती है, इसे अपन पकड़ के देख सकते हैं। लेकिन जो बहुत ही छोटे टाइप के जो प्लैंकटॉन्स हैं उन्हें अपन किसमें डालेंगे, माइक्रोफ्लोरा में। यहाँ पर वैसे है माइक्रोफोना में, फोना मतलब एनिमल, तो इसमें जैसे प्रोटो है, जैसे बहुत ही छोटे माइक्रो वाले हैं। लेकिन यहाँ पर मैक्रो में क्या देखेंगे, जैसे कि अपन कैचुआ है, मिलीपीड, सेंटीपीड है, जिन्हें अपन खाली आंखों से देख सकते हैं। तो इस टाइप की यहाँ पर मैक्रोफोना और फ्लोरा और माइक्रोफोना और फ्लोरा, ये चीज़ों को यहाँ पर डिसाइड किया, मतलब डिस्क्रिप्टिव में है, ऐसे एक बार देख लेना क्योंकि इससे भी दो तीन क्वेश्चन आए हैं।
इसमें ही आगे आता है जो अपना सॉइल वाला है, इसमें लास्ट ही है कि जो प्लांट है वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की सरफेस पे उगते हैं। अब कौन सी सरफेस पे उग रहा है, इसे आप जितने बड़े स्टार लगा सकते हो वो लगा लो, क्योंकि इस पर भी कई बार क्वेश्चन आए, एक दो बार नहीं कई बार आए हैं। जैसे कि अगर सामने वाला जो प्लांट है, मतलब ये एक्चुअली अलग अलग चीज़ें हैं लेकिन उन्हें इकट्ठा करके रख दिया कि जैसे कोई प्लांट है अगर रॉक पे उग रहा है तो हम उसे क्या बोलेंगे। देखो फाइट तो कोई नो डाउट प्लांट है, लेकिन रॉक को क्या टर्म यूज करते हैं, लिथो। अगर रॉक की क्रैक जो क्रैवीज हैं हर जगह दरार हैं, मकानों की दरारों में उगा जाते हैं, मतलब आपने देखा होगा पीपल के पेड़ अक्सर दरारों में कहीं उगाते हैं, तो इन्हें क्या बोलते हैं, इन्हें जो दरारों में क्रैवीज में उगते हैं इन्हें बोलते हैं चैजमोफाइट। जो वेस्टलैंड पे उगते हैं उन्हें कैट्सोफाइट यानी कि चरसोफाइट बोलते हैं। सैंड पे उगने वालों को बोलते हैं सेमोफाइट, ये कई बार पूछा जा चुका है। हेलोफाइट, हेलो मतलब सैलिनिटी, और इरीमो, इरीमो को बोलते हैं जैसे अपन एरिड में उग रहा है तो एरिड वालों को क्या बोलेंगे, इरीमो, डेजर्ट में। क्रायो, क्रायो मैंने बोला था कोल्ड के लिए है, या साइक्रो है, साइक्रोलॉजी यानी कि साइक्रो मतलब ड्राइट, ड्राउटनेस, तो ये क्राइम जो साइक्रो है ये भी साइक्रोफाइट कोल्ड रीजन वाले के लिए है। यहाँ पर ऑक्जेलोफाइट शायद पिछली बार किसी में, पिछले साल ही किसी एग्जाम में आया है। ऑक्जेलो जो oxalo acid, acidic acid, oxalo acid, आपने ये ऑक्जेलिक एसिड इस टाइप के टर्म पढ़े होंगे, तो ऑक्जेलोफाइट मतलब एसिडिक सॉइल में उगने वाले हैं, और यहाँ साइलोफाइट का मतलब होता है जो सवाना वगैरह में ग्रो करने वाले। ये जो पॉसिबिलिटी है कि इस टर्मिनोलॉजी से आपका कोई एक आध क्वेश्चन आ जाए इस बार। सॉइल के बाद अपना थर्ड फैक्टर आता है, वो है अपना टोपोग्राफिक या जियोग्राफिकल फैक्टर। इसमें ज़्यादा कुछ पढ़ना नहीं है, अपन सिल्वीकल्चर में काफ़ी अच्छा खासे से डिस्कस कर चुके हैं, जहाँ पर जैसे आपको बताया था कि क्यों जो हिमालय है उसकी नॉर्दर्न जो फेस है, नॉर्दर्न मतलब जो पोलर रीजन की तरफ है, उस साइड में वेजिटेशन ज़्यादा है कंपेयर टू साउथ की तरफ, जबकि इसका उल्टा होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है प्रैक्टिकली। तो ऐसा क्यों है, तो वो चीज़ अपन टोपोग्राफिक वगैरह में देख चुके हैं। दूसरा आपने टोपोग्राफी में देखा कि क्यों ईस्टर्न हिमालय में जो वेजिटेशन है वो थोड़ी ज़्यादा ऊंचाई तक है, यानी कि जो टिम्बर लाइन है वो ऊंचाई तक है, जबकि वेस्टर्न हिमालय में वो थोड़ी नीची है, उससे लगभग 400-500 किलोमीटर नीचे है। ऐसा क्यों है? तो ये सारी चीज़ें जो थी टोपोग्राफिक हम वो देख चुके हैं। तो अभी तक बेसिकली अपन जो इकोसिस्टम या इन्वायरमेंट है, इन्वायरमेंट से अपने जो अबायोटिक फैक्टर में तीन बेसिक आते हैं, जिसमें एक है क्लाइमेटिक, दूसरा है एडेफिक और तीसरा टोपोग्राफिक। ये तीन टाइप के जो फैक्टर्स हैं उन्हें डिस्कस कर चुके हैं। अब ये जो तीन फैक्टर हैं ये किस पे इम्पैक्ट करेंगे, ऑर्गेनिज्म पे। ऑर्गेनिज्म क्या है, यहाँ एनिमल भी है और प्लांट। तो ये जो ऑर्गेनिज्म है ये उसके प्रति थोड़ा रिस्पॉन्स देंगे। रिस्पॉन्स कैसे देंगे, जैसे आप कहीं बाहर से आ रहे हो और एकदम आप, आपका बॉडी टेम्परेचर ज़्यादा है, आप जब रुक जाओगे एकदम तो फिर क्या होगा, बॉडी धीरे धीरे आपको रिलैक्स करेगी, जो टेम्परेचर है उसे मेंटेन करेगी। तो इसे अपन क्या बोलेंगे, एक्लोमेटाइजेशन। ये जस्ट एक छोटा सा एग्जांपल है। आप अगर जैसे आपने कई बार सुना होगा कि आप पहाड़ियों पे चले जाओ तो स्टार्टिंग में जो अपने इधर से लोग जाते हैं हिली रीजन पे रहने के लिए, जॉब के लिए जाते हैं, खासकर जो बॉर्डर पे जो आर्मी वाले हैं, तो एकदम नहीं भेज दिया जाता है। अदरवाइज़ क्या वहाँ पर एयर में ऑक्सीजन कम है तो ये सर्वाइव नहीं कर पाते हैं। तो इनको क्या किया जाता है, धीरे धीरे ऊंचाई पे बढ़ाया जाता है, जिससे इनकी जो ब्लड है उसमें आरबीसी का जो नंबर है वो धीरे धीरे बढ़ता जाए। मीन्स ये वहाँ के एटमॉस्फेयर के हिसाब से एक्लोमेटाइज हो जाए। तो ये जो रहता है वहाँ के हिसाब से अपनी बॉडी को एडजस्ट करना, ये रहा अपना एक्लोमेटाइजेशन। ऐसे ही अपना काम प्लांट के साथ भी करते हैं। जब कहीं फॉरेन से अमेरिका से कोई प्लांट लेके आया तो ऐसा नहीं होता है कि सीधा लेकर के राजस्थान में लगा दो, हाँ, उसे धीरे धीरे करके यहाँ के एनवायरनमेंट में एक्सपोज करते हैं, जिससे वो यहाँ के हिसाब से अपने आप को एडजस्ट कर ले। तो ये जो प्रोसेस है वो है एक्लोमेटाइजेशन। तो जो अपने ऑर्गेनिज्म है वो भी जब कोई वेदर होती है, यानी कि जो अपने फैक्टर हैं अबायोटिक फैक्टर, तो उनके हिसाब से अपने आप को एक्लोमेटाइज करने की कोशिश करते हैं। अब ये जो एक्लोमेटाइज करते हैं ये उसके हिसाब से एडजस्ट होते हैं, उसकी भी एक लिमिट है। अब ये को लिमिट कैसे हो सकती है, इसके ऊपर फिर तीन लोग आए, उनमें से एक मतलब तीन लॉ हैं, उनमें से एक आपका लीबिग का लॉ ऑफ मिनिमम, ब्लैकमैन का है, और तीसरा ये सेलफोर्ड का। इन तीनों लॉ को बहुत अच्छी तरह से रट्टा मारना है क्योंकि अक्सर क्वेश्चन आते हैं इन पर। जैसे इनमें जो सेलफोर्ड है, इन्होंने क्या है, एक उन्होंने एक रेंज दे दी, बोला कि कोई भी ऑर्गेनिज्म है, इस टाइप का डायग्राम बनाते हैं इसमें कि कोई भी ऑर्गेनिज्म है वो या तो आपका जो जो और जो फैक्टर है वो अगर मिनिमम पे हो, मतलब जैसे टेम्परेचर वो बहुत कम हो या टेम्परेचर वो बहुत ज़्यादा हो, तो जो ऑर्गेनिज्म है उस पर सर्वाइव नहीं कर पाते हैं। एक जो बीच की कंडीशन होती है जिसे ऑप्टिमम रेंज बोलते हैं, इस ऑप्टिमम रेंज में जो इंडिविजुअल की जो पॉपुलेशन वो बहुत ज़्यादा होती है। क्यों? क्योंकि ज़्यादातर चीज़ों में फेवरेबल ग्रोथ कर देती है। तो इस टाइप से इन्होंने बोला कि कोई भी ऑर्गेनिज्म है वो एक उसकी लोअर और अपर की लिमिट है, जैसे ही वो अपर लिमिट की तरफ जाता जाएगा उसकी पॉपुलेशन गिरती जाएगी। इस कॉन्सेप्ट को बहुत सारी जगह यूज किया जाता है। जैसे कि आपसे पूछा जाए कि ट्रॉपिकल जो रेन फॉरेस्ट है वहाँ बायोडाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है कंपेयर टू टेम्परेट या टुंड्रा रीजन है, वहाँ पर बायोडाइवर्सिटी कम है। ऐसा क्यों है? तो उसके पीछे रीज़न है क्योंकि जो टेम्परेट रीजन है वहाँ पर टेम्परेचर बहुत डाउन है, तो उसका एक कंडीशन तो फूड चेन पर होता है। क्यों? क्योंकि बहुत सारे एनिमल जो हैं वो वहाँ पर सर्वाइव नहीं कर पाते उतने लो टेम्परेचर पे, तो वैसे भी कम हो गई। दूसरी थिंग, एनिमल जो है वो फूड पे डिपेंड करते हैं। आप, आप अकेले सुबह से शाम तक एक दो महीने अकेले दाल चावल से काट सकते हो, लेकिन पूरी ज़िंदगी दाल चावल नहीं खा, खा सकते हो। आपको रोटी सब्जी अदर चीज़ें भी चाहिए होती हैं। तो जो एनिमल कोल्ड रीजन में है उनको अगर सुबह से लेके शाम तक इडली डोसा चावल चावल ही चलेंगे, जैसे साउथ इंडिया में जब नॉर्थ के साउथ में चले जाते हैं ना तो सबसे ज़्यादा जो त्रस्त होते हैं वो खाने से ही होते हैं, क्योंकि उन्हें अगर कोई फेस्टिवल है तो कलरफुल मिलेंगे चावल, लेकिन मिलेंगे राइस ही। तो वैसे ही यहाँ कोल्ड रीजन के साथ है कि उसको खाने के लिए केवल कॉनिफर्स की लीव्स मिल रही हैं। तो इससे क्या होगा कि कोई भी ऑर्गेनिज्म है जब उसे एक ही टाइप का फूड मिलेगा तो वो एक बेटर ग्रोथ नहीं कर पाता। तो आधे ऑर्गेनिज्म तो इसलिए कम है क्योंकि उन्हें फूड ही सिंगल सोर्स है। दूसरा, एनवायरमेंटल स्ट्रेस बहुत ज़्यादा है। ये वजह है कि जो टेम्परेट या टुंड्रा वाले रीजन है वहाँ बायोडाइवर्सिटी बहुत कम होती है, जबकि ट्रॉपिकल रीजन में एक तो एनवायरनमेंट बहुत फेवरेबल, मॉइस्चर दर मिल रही है, टेम्परेचर फेवरेबल और खाने के लिए बफर सिस्टम लग रखा है। कभी टिक की लीव्स है, कभी जालिया जालोकार्पा की है, बीच बीच में महुआ की आ गए, फ्लावर है, फ्रूट है, पीने वाले काम आ गए। तो यहाँ पर ऑर्गेनिज्म ज़्यादा होंगे। तो इस टाइप का इनका कहना था सेल्फोर्ड का। अब अपने क्वेश्चन क्या आएंगे, एक तो मैंने जो टेम्परेचर का बता दिया कि क्यों लो टेम्परेचर जोन में या एक्सट्रीम टेम्परेचर जोन, मतलब जिसमें अपना सहारा डेजर्ट भी आ सकता है, कि ऐसी जो एक्सट्रीम है वहाँ पर बायोडाइवर्सिटी क्यों कम है जबकि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में ज़्यादा है। दूसरा ये आता है कि ये जो लॉ ऑफ टॉलरेंस है ये किसने दिया, तो याद रखना है कि ये दिया सेल्फोर्ड ने। इससे रिलेटेड जैसे मैंने बोला कि दो और आएंगे जिसमें ब्लैकमैन और लीविक का भी आता है, इन्हें बाद में डिस्कस करते हैं। अब यहाँ पर इन्हें एक बात और बताई कि आखिर जो ऑर्गेनिज्म है जो अपना मिनिमम टॉलरेंस ये चल रही थी, तो ऑर्गेनिज्म अपने आप को कैसे इसमें एडजस्ट करते हैं। तो उन्होंने बोला कि जो ऑर्गेनिज्म है वो बेसिकली बोले तो तीन चार टाइप के होते हैं। पहले जो ऑर्गेनिज्म है इन्हें बोलते हैं रेगुलेटर। ये रेगुलेटर एक टाइप से बोल दो जैसे अपने वार्म ब्लडेड एनिमल थे या कोई भी ले लो इसमें। यहाँ पर रेगुलेटर क्या होते हैं कि जैसे बाहर का जो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट है और ये बोला कि इंटरनल लेवल, बोला इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि एक्सटर्नल एनवायरनमेंट कैसा चल रहा है, इनका जो इंटरनल लेवल है वो बिल्कुल जो है वो है, वो बिल्कुल एक ही लेयर में चलेगा। अगर उनकी बॉडी टेम्परेचर 35 डिग्री है तो वो 35 ही रहता है। अगर बाहर टेम्परेचर बढ़ गया तो ये स्वेटिंग कर लेंगे, प्लांट क्या कर देते हैं ट्रांसपिरेशन, और एनिमल क्या करेंगे पसीना छोड़ देंगे। और अगर इन्वायरमेंट बाहर का कम हो जाएगा, टेम्परेचर नीचे चला गया, तो एनिमल है वो कप कपी छोड़ करके काम मेंटेन कर लेंगे। और प्लांट क्या करेंगे पत्तियां झाड़ देंगे अपने, जिससे टेम्परेचर का इम्पैक्ट ना पड़े। तो कहने का मतलब है ये वो है रेगुलेटर टाइप के ऑर्गेनिज्म है जिन्होंने अपने बाहर के एनवायरनमेंट से कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
दूसरे हैं जिन्हें बोलते हैं पार्शियल रेगुलेटर। बोला ये कैसे हैं? ये ऐसे हैं कि कुछ हद तक तो ये अपने आप को मेंटेन कर लेते हैं लेकिन पूरा नहीं कर पाते हैं। तीसरे हैं ये कैटेगरी आती है कन्फॉर्मर की। कन्फॉर्मर का मतलब ये वो कैटेगरी है जिन्होंने हाथ खड़े कर दिए हैं, जिन्हें अपन जैसे कोल्ड ब्लडेड टाइप के में रख लेते थे, तो अब क्योंकि कोल्ड ब्लडेड वार्म ब्लडेड ये तो एनिमल में चल सकता है, ये प्लांट वाले में काम नहीं आता। तो ये जो कैटेगरी है तीन, रेगुलेटर, कन्फॉर्मर है, ये चीज़ें प्लांट पे भी अप्लाई हो जाती हैं। कन्फॉर्मर मतलब ये तो मेंटेन ना हो सके, ना बोल दिया भाई एक्सटर्नल जैसे जैसे बढ़ेगा हमारा इंटरनल वैसे बढ़ जाएगा और बाहर का गिरेगा तो हम भी गिरा लेंगे। तो इस टाइप की तीन कैटेगरी होती है, रेगुलेटर, कन्फॉर्मर और पार्शियल रेगुलेटर। एक चौथी कैटेगरी है जिसे बोलते हैं, ये तीसरी हो गई, और चौथी कैटेगरी है जिसे बोलते हैं माइग्रेशन। इनने बोल दिया देखो भाई अगर मेंटेन होता है तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं, हम यहाँ से फूट लेंगे। जैसे कि अपने साइबेरियन क्रेन है, जब ऊपर जब एक टेम्परेचर एक लिमिट से ज़्यादा गिर जाता है तो उड़ करके अपने राजस्थान में आ जाते हैं, भरतपुर में। तो नहीं हो पा रहा है तो भाई क्यों टिके रहो, निकल लो वहाँ से। तो इस टाइप से चार कैटेगरी आ गई। ये एक टाइप से उसी से लिंक कॉन्सेप्ट है। आपसे किस टाइप से आएगा कि सीधे सीधे क्वेश्चन लिख रखा होता है कि वो ऑर्गेनिज्म जो अपना इंटरनल जो इन्वायरमेंट है उसे बिल्कुल चेंज नहीं होने देते, एक्सटर्नल कुछ भी रहे तो उन्हें क्या बोलेंगे, तो अपने होते हैं रेगुलेटर। इस टाइप के सीधे सीधे से क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। और इसमें कुछ ऐसे भी ऑर्गेनिज्म होते हैं जो भाग नहीं सकते, जैसे कि अपने छोटे मोटे कीड़े हैं। अब जैसे कि बर्ड्स हैं, वो तो कोल्ड रीजन से यहाँ तक भाग सकती हैं, लेकिन सर्दी ऐसी तो नहीं है कि जो अपने टुंड्रा से पंद्रह बीस किलोमीटर की हो। अब मेढक हैं, फ्रॉग हैं, फ्रॉग कहाँ से आ जाएगा, रसिया से इंडिया तक, तो उसके पास कोई ऑप्शन नहीं होता। तो उसको क्या करना पड़ेगा, या तो नीचे ज़मीन में घुस करके सोना पड़ेगा। तो ये इनने अपने हिसाब से मेंटेन किया। तो यहाँ पर जो इनकी मेंटेन है, जो एनिमल जो भाग नहीं सकते तो इनमें माइग्रेशन तो कर नहीं सकते, तो फिर उनने दो टाइप के सिस्टम अडॉप्ट किए। एक इन्हें बोलते हैं सस्पेंड कर देना। ये क्या कर देते हैं, या तो जब भी अनफेवरेबल कंडीशन आती है ये सो जाते हैं। सबसे अच्छा काम है सो जाओ, हम चलेंगे चलेंगे नहीं, बाहर निकलना नहीं है। जब भी अनफेवरेबल सीजन चार महीने की रही तो ये चार महीने सोते रहते हैं। ये सोने वाला जो है इनमें दो टर्म आते हैं, इनमें एक आते हैं हाइबरनेशन और दूसरा आता है एस्टिवेशन। हाइबरनेशन जो अपन सर्दियों में सोते हैं, कौन कौन से हैं, जैसे भालू है, पोलर बियर है, जब बर्फबारी पड़ती है तो अपनी गुफा में जाकर चार महीने सोता है, टेंशन नहीं लेता है इस बात का, क्योंकि उसे पता है कि बाहर कुछ खाने को वैसे भी नहीं मिलना है और बर्फबारी में फंस गया तो बेचारा मर मर उड़ जाएगा। तो ये जो सर्दियों में सोते हैं, कुछ हैं जो गर्मियों में सोते हैं, इन्हें बोलते हैं एस्टिवेशन। अब गर्मियों में कौन से होते हैं, जैसे एक एग्जांपल है लंग फिश है, गूगल पे इस पे यूट्यूब पे सर्च कर लेना लंग फिश को।
लंग फ़िश जो है मछली है, लेकिन वो एक्चुअल में सांस लंग्स लेते हैं, वो थोड़े फ़िश में डेवलप्ड है, फेफड़े होते हैं। तो लंग फ़िश क्या करती है कि अपने चारों तरफ एक अंडे जैसी कवर बना लेती है। खासकर जो अफ्रीका के जो मतलब तालाब वगैरह हैं, तालाब सूख जाते हैं तो वो क्या कर रहे हैं, तालाब सूख गई, समुद्र में तो जा नहीं सकती, तो वो क्या करती है मिट्टी के अंदर घुस जाती है, डेढ़ डेढ़ दो दो मीटर, डेढ़ डेढ़ दो दो मीटर तक नीचे घुस जाती है कई बार। और वहाँ पर क्या करती है, अपने चारों तरफ एक लेयर बना लेती है और उस लेयर के थ्रू हेल्प से वो जो ज़मीन है, ज़मीन में जो ऑक्सीजन है वो ऑक्सीजन उस तक पहुँचती रहती है और वो सो जाती है। तो मछली जो है जो पानी के अंदर घुसी घुसी सो गई, वो बिल्कुल बस ऐसे समझ लो कि जैसे तुम्हारी हार्ट बीट एक मिनट में बहत्तर बार धड़क रही, उसकी दो दो तीन तीन घंटे में एक आध बार धड़क रही है, और वो पूरी गर्मियाँ जो हैं वो सोते सोते निकाल देती है तीन चार महीना। फिर जब बारिश आई, मॉइस्चर वहाँ तक पहुँची, उसकी आउटर लेयर घुल गई, वो बाहर पानी में वापस। तो इस टाइप से जो चलता है ये है एस्टिवेशन और हाइबरनेशन। अब कुछ एक और है जैसे कि फ्रॉग है। अब फ्रॉग का क्या होता है कि उसने पहले अंडे दे दिए, अंडे से उसका डेवलपमेंट होगा, बच्चे होंगे, फिर वो चल रहा होगा पूरा लार्वा वगैरह का डेवलपमेंट, और तब वो एडल्ट फ्रॉग बनेगा। अब जो कंडीशन है वो अगर यहाँ पर पहुँची तो, तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर कंडीशन जो ड्राउट वाली है, वो सूखा वाली, वो पहले बीच में पड़ गई तो यहाँ तो फ्रॉग का तो कुछ हो ही नहीं पाया। तो इस केस में ये क्या करता है, उसका जो डेवलपमेंट है वो वहीं रुक, बीच में रुक जाता है। जैसे आपकी मूवी कोई चल रही होती है और आप पॉज बटन दबा दो, तो बस इसी को बोलते हैं डायपॉज। मतलब डेवलपमेंट उसका है वो जहाँ तक हो गया वो वहीं पर रह जाता है और इसके बाद उसे वहीं पे पॉज बटन लग जाता है और वो उसी स्टेज में पड़ा रहता है। जब दो तीन चार महीने बाद जैसी फेवरेबल कंडीशन आएगी उसका डेवलपमेंट प्रोसेस फिर वहीं से आगे बढ़ जाएगा। तो ये डायपोज कई बार पूछा जाता है। डायपोज का सेंस होता है डिले इन डेवलपमेंट। ये डायपोज है, हाइबरनेशन, एस्टिवेशन है, ये चार जो एडेप्टेशन है वो पूछे गए हैं। इन्हीं में जो मैंने बोला था कि जैसे कि अपना सेल्फोर्ड का लॉ ऑफ टॉलरेंस है, उसी टाइप के दो लॉ और हैं, जिसमें एक है लीविक का लॉ, लीविक का मिनिमम से है, और ब्लैकमैन का है वो लिमिटिंग फैक्टर्स है। ये दोनों जो फैक्टर है वो बेसिकली ये जो दोनों लॉ हैं ये मतलब डेवलप किए गए थे प्लांट न्यूट्रिशन के लिए। जो प्लांट की ग्रोथ है उसे बहुत सारे टाइप के न्यूट्रिएंट रिक्वायर होते हैं, उससे रिलेटेड है। लेकिन क्योंकि ये ऐसे हैं जो यूनिवर्सल टाइप के हैं, ये ये केवल यही नहीं लगते, ये ऑलमोस्ट हर फील्ड में लग जाते हैं। जैसे लीविक ने क्या किया था प्लांट के लिए, बोला कि जैसे कि कोई प्लांट है, बोला ये जैसे प्लांट है या तुम्हारी खेती जो बाड़ी है, जो खेती कर रहे हो, खेती से ले लो कि आपकी खेती की जो फसल है उसका जो उत्पादन है, ये उत्पादन समझ लो ये टंकी का पानी। उन्होंने बोला जो फसल है उसे बहुत सारी चीज़ें के मिनरल्स चाहिए, जैसे नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, सल्फर, बहुत सारे मिनरल्स चाहिए। और बोला तुम्हारी जो यील्ड है यानी कि फसल का जो उत्पादन है वो डिपेंड करता है कि कौन सा मिनरल सबसे कम है। ये मिनरल्स इसी लेवल तक होगा तो इस लेवल पे तो पानी उससे ऊपर नहीं बढ़ सकता, क्योंकि जैसे ही पानी बढ़ेगा यहाँ से बगड़ जाएगा। तो यहाँ पर बोल रहा है कि आपका कोई उत्पादन हो वो सबसे उस फैक्टर पर डिपेंड करता है जो आपके पास सबसे लिमिटेशन में हो। इसे बोलते हैं लिविक का लॉ ऑफ मिनिमम। अब इसे आप गाड़ी पे अप्लाई कर लो, जैसे कि आप गाड़ी की स्पीड दे दो, आप इंजन कुछ भी ले आओ, या फॉर एग्जांपल आपका मोबाइल का इंटरनेट है, आपके इंटरनेट की जो स्पीड है, चाहे आप अपने पास वाईफाई है उसको कोई सिस्टम लेके आओ, वाईफाई की कैपेसिटी 25 गुना बढ़ा दो, अपने लैपटॉप जो है उसकी पावर को हज़ार गुना बढ़ा दो, चार जी बी की जगह चालीस जी बी की लगा दो, लेकिन आपके इंटरनेट की स्पीड नहीं बढ़ेगी। क्यों? क्योंकि इंटरनेट की स्पीड किस बात पे है? चार पाँच फैक्टर है, जिसमें आपकी जो सिस्टम है वो भी है, आपका वाईफाई है वो भी है, और जो टावर है उसके बीच की जो कम्युनिकेशन है और जो डिस्टेंस है वो चीज़ें भी हैं। तो इन चीज़ों में जो सबसे मिनिमम होगा वो आपकी पूरी स्पीड को मेंटेन करेगा। हो सकता है अगर आपकी जो सिस्टम है वो कमज़ोर हो तो भले ही आप टावर के नीचे लगा दो तो अब तब भी आपके पास टू जी का डिवाइस है तो टू जी की ही स्पीड मिलेगी, भले ही आप आइडिया टावर के नीचे खड़े रहो। तो कहने का मतलब क्या है कि मिनिमम जो है वो हर जगह अप्लाई होता है, वैसे ही यहाँ पर भी चीज़ों पे अप्लाई हो जाता है। दूसरा है ब्लैकमैन का लिमिटिंग फैक्टर। ब्लैकमैन का कहना है कि कोई भी जो एक्शन होती है उसको कुछ ना कुछ फैक्टर रिएक्ट मतलब उसे कंट्रोल कर रहे होते हैं। अगर जो फैक्टर हैं उनको जो मतलब जो उसकी ग्रोथ को या स्पीड को लिमिट कर रहा है, अगर उन्हें बढ़ा दिया दे दिया जाए तो वो स्पीड बढ़ जाती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये फैक्टर को देते जाओ देते जाओ तो स्पीड बढ़ती जाएगी। एक लिमिट के बाद दूसरे फैक्टर इन्वॉल्व हो जाते हैं। जैसे इनका कहना है कि जैसे अपनी जो प्लांट की ग्रोथ होती है उसको स्टार्टिंग में अगर सी ओ टू की कंसंट्रेशन बढ़ा दो तो इनकी प्लांट की ग्रोथ बढ़ जाती है। उसके पीछे रीज़न ये है कि सी ओ टू जो एयर में है वो कम होती है point zero zero three percent. तो सी ओ टू कहीं ना कहीं ये प्लांट की ग्रोथ को लिमिट कर रही होती है। लेकिन ऐसा भी नहीं कि आपने सी ओ टू का बगल में गैस सिलेंडर लगा दिया प्लांट के लिए और दे दनादन लग दिया तो प्लांट ऐसा नहीं है कि जो स्पीड है वो चार गुना बढ़ जाएगी। हाँ, क्योंकि सी ओ टू पहले लिमिट कर रही थी, एक टाइम तक सी ओ टू जब स्पीड प्लांट की बढ़ेगी सी ओ टू की रिक्वायरमेंट उससे फुलफिल हो रही, कोई बात नहीं। लेकिन एक टाइम के बाद या एक लिमिट के बाद उसे अदर फैक्टर उसके लिए लिमिटिंग हो जाएँगे। जो फैक्टर जैसे मिनिमम टाइप का है कि जो अदर फैक्टर जो ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा वो हो जाएगा। ये बिल्कुल वैसे ही मोटरसाइकिल जैसे ही है कि या तो पेट्रोल आपके लिए रिस्पॉन्सिबल है या फिर आपकी चैन जो है घूम रही है, या फिर जब सब कुछ चल रहा होगा तो आपके पहिया छोटे साइज के हैं। तो कुछ ना कुछ फैक्टर जो है वो लिमिटिंग में रहेंगे। यहाँ याद ये रखना है कि लिमिटिंग फैक्टर वाला कॉन्सेप्ट किसने दिया, ब्लैकमैन ने।
मिनिमम वाला लिविक ने और टॉलरेंस वाला सेल्फोर्ड में। ये तीनों चीज़ें पूछी जाती हैं और ये कौन किसने दिया, इसमें कन्फ्यूजन ज़्यादा होता है। अब देख लेते हैं बायोटिक फैक्टर। देखो अबायोटिक में अपने जो फैक्टर थे जैसे क्लाइमेटिक एडेफिक, टोपोग्राफिक, उन्हें देख चुके थे और फिर ये देख लिया था कि ये फैक्टर प्लांट या एनिमल है उन पर कैसे इम्पैक्ट देते हैं। इसके साथ लास्ट में ये देख लिया था कि एनिमल या प्लांट जो है वो कैसे इन फैक्टर के अगेंस्ट अपने आप को अडाप्ट करते हैं, मतलब वो एक टाइप से उनका रिएक्शन किस टाइप से होता है, जिसमें कन्फॉर्मर है, रेगुलेटर है या पार्शियल रेगुलेटर था, या फिर जो माइग्रेटरी कर जाते हैं जिसमें डायपोज वगैरह था, या फिर उसमें हाइबरनेशन, एस्टिवेशन जैसी चीज़ें थी, उन्हें डिस्कस कर चुके हैं। अब आएंगे अपने बायोटिक फैक्टर। बायोटिक फैक्टर मतलब कोई ऑर्गेनिज्म अदर ऑर्गेनिज्म से रिएक्ट करेगा, वो अदर जो है वो चाहे तो वो उसी की स्पीसीज का हो सकता है या फिर वो किसी अदर स्पीसीज का हो सकता है। जैसे कि प्लांट है तो दूसरे प्लांट के साथ कैसे रिएक्ट करेगा, किसके लिए करेगा, वो है फूड वाटर शेल्टर के लिए या स्पेस के लिए, और वैसे एनिमल करेंगे तो इनके बीच के जो रिलेशन है वो दो टाइप से हो सकते हैं, या तो कोई एक दूसरे को बेनिफिट दे रहे होंगे या एक दूसरे को लॉस दे रहे होंगे, मतलब पॉजिटिव नेगेटिव टाइप के होंगे। अब ये कोई स्पेस साइंस तो है नहीं जो आप लोगों को पहले से ना पता हो, मेजोरिटी आप में से सभी इस चीज़ को पहले से पढ़ चुके होते हैं। तो अब जैसे इसमें एक एक करके देख लेते हैं। जैसे पहले अपना है म्यूचुअलिज्म। म्यूचुअलिज्म मतलब जैसे अपन बोलते हैं म्यूचुअल रिलेशन, मतलब दोनों एक दूसरे को पॉजिटिव करते हैं। बस म्यूचुअल यानी कि सिम्बायोटिक में इतना फ़र्क होता है कि ये ऑब्लिगेटरी है, मतलब दोनों का एक दूसरे से जुड़ाव होना कंपलसरी है, ये एक दूसरे के बिना रह नहीं सकते, सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। म्यूचुअलिज्म में ये फ़र्क है, ऑब्लिगेटरी है। अब म्यूचुअलिज्म के जो एग्जाम्पल हैं जिसमें जैसे एक राइजोबियम है या माइकोराइजा है, इन चीज़ों को अपन पहले से देख चुके हैं। अब इसमें और क्या आ जाता है, जैसे कि ये जो साइक जैसे एजोला है, इसको भी याद रख लो, एनाबीना एजोली। एनाबीना जो है एक प्लांट है जो अपने राइस जो है चावल के जो खेत होते हैं उनमें उगता है, उसकी लीव्स में ये एजोला जो है एलगी है ये उसमें रहता है। अब ये क्या करता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन, तो ये किसमें की लीव में करता है, एनाबीना की में। तो अब उसमें क्या करेगा, वो कहाँ है, राइस के फील्ड में। तो इस टाइप से राइस के फील्ड में, चावल के खेत में जो नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करता है वो क्या करता है, ये एजोला, एजोला प्लांट है जो भी है इनमें से ये चलता रहेगा। वैसे ये जो साइकस की कोरेलॉइड रूट है उसमें भी एल्गी होती है, तो वो साइकस यानी कि जो प्लांट्स हैं, कॉनिफर्स हैं, खासकर साइकस, उसमें जो नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम ये थोड़ा कर देता है। ये दोनों देख लो ना, क्योंकि इसमें एजोला तो पूछा जाता है, कोरेलॉइड रूट के जो अपने सिविल सर्विस के एग्जाम है इनमें नहीं पूछा गया, मेडिकल के टाइम के क्वेश्चन जो है उनमें काफ़ी पूछा गया। वैसे कुछ एनिमल है जो प्लांट के साथ रिलैक्स मतलब किसी न किसी रिलेशन में होते हैं। इनमें जो एक एग्जाम्पल है जू क्लोरेला और हाइड्रा का है, या एक बहुत इंपॉर्टेंट है जू जेंथली, जू जैंथली ये किसके साथ होता है? ये अपने जो कोरल रीफ होते हैं, कोरल, उनके साथ होता है। सेम रिलेशन इसी टाइप से जू क्लोरेला जैसा है। ये हाइड्रा के अंदर होता है जू क्लोरेला, और जूजेंथली जो है वो अपने कोरल रीफ होते हैं ना उनके अंदर होता है। तो जो ग्लोबल वार्मिंग का बगैर का रिजल्ट क्या होता है, ये जो जूजेंथली है, जो प्लांट है मतलब एल्गी है, ये वहाँ से गायब होने लगती है। क्योंकि कोरल रीफ को जो चाहिए, ये एनिमल है कोरल रीफ, इसे चाहिए खाना, और खाना जो है बेसिकली तो ये बहुत सारी चीज़ें खा ही लेता है, क्योंकि फोटोसिंथेसिस तो ये खुद करेगा नहीं, तो ये वाटर से बहुत सारा तो खाना खा पकड़ लेता है। लेकिन एक टाइप से ये साइड में एक छोटी सी किचन चल रही होती है ये जू जंतली की, तो ये भी क्लोर, ये जो कोरल रीफ है उसे कुछ हद तक फूड सप्लाई कर देता है बीस तीस परसेंट तक। तो ये बीस तीस परसेंट अगर एक्स्ट्रा इनकम हो रही तो उससे कोरल रीफ की ग्रोथ अच्छी होती है। ग्लोबल वार्मिंग से ये जो जू जंतली है इसकी डेथ हो रही तो फिर कोरल रीफ भी उस पर इम्पैक्ट पड़ जाता है। तो आपने देखा होगा कोरल ब्लीचिंग, तो कोरल ब्लीचिंग क्या है, ये जू जंतली वहाँ से गायब हो रही होती है, वो होता है। इसी टाइप का एक एग्जाम्पल है जिस पर कई बार क्वेश्चन आ चुके हैं, ये है यक्का, और उसमें एक प्रोनोबस इंसेक्ट होता है उसका। ये इंसेक्ट क्या करता है कि यक्का, यक्का जो प्लांट है ये है डेजर्ट का। अब डेजर्ट में इस प्लांट को पॉलिनेशन के लिए कुछ नहीं मिल रहा होता है, तो यहाँ पर ये जो इंसेक्ट है वो क्या होता है कि एक प्लांट है उस पर अपना घर बना लेता है और दूसरे प्लांट के फ्लावर पे जाता है, तो इस टाइप से इकट्ठे करता रहता है वो। तो इस प्लांट के पोलन ग्रेन को इस पर पहुँचाता है और इसके पोलन ग्रेन को इस पर पहुँचाता है। तो ये एक टाइप का ऐसा रिलेशन बन गया कि आपस में एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते और ये एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। धीरे धीरे क्या होता है कि जो अपनी Ecology है, यानी कि जो अपना इकोसिस्टम है, वो पिछले लाखों सालों में इस टाइप से अडॉप्ट कर रखा है कि प्लांट ने अपने आप को ऐसा अडॉप्ट किया कि वो एनिमल के अकॉर्डिंग हो गया, जिससे कि वो एनिमल के सपोर्ट में, क्योंकि एक दूसरे को सपोर्ट कर रहा है ना ये। तो वैसे यहाँ पर चलेगा। फिर यहाँ बी और ऑर्चिड वगैरह के बारे में जो है, फिग के बारे में, फिग जो है, ये फिग और वास्प, जो अपनी वास्प है उसके साथ फिग का क्या रिलेशन है। और एक मिर्मेकोफिली है, जैसे आंट वगैरह है, वो सीड जो है पोलन ग्रेन है उनको लेके जाते हैं। फिली है वो पोलन ग्रेन के लिए, चोरी जो होगा वो सीड के लिए होगा। यहाँ पर जो यक्का वाला है वो एग्जाम्पल में अक्सर क्वेश्चन आया है। दूसरा ये जो फिग वाला है, जहाँ पर कैसे वास्प जो है वो फिग के साथ रिलेशन में है, उस पर क्वेश्चन आया है। तो इन दोनों चीज़ों को ध्यान रख लेना। एक जो प्रोटो कॉपरेशन है, म्यूचुअलिज्म के कंपेयर में प्रोटो कॉपरेशन में क्या फ़र्क है कि ये फैकल्टेटिव है, यानी कि दोनों का रिलेशन कंपलसरी नहीं है, दोनों इंडिपेंडेंटली सर्वाइव करते हैं, लेकिन एक दूसरे के जब साथ आ जाता है तो थोड़ा बेटर रहता है। जिसमें आज अक्सर जो एग्जाम में आया वो है क्रोकोडाइल बर्ड का। ये दोनों इस टाइप से एडजस्ट हो रखे हैं क्योंकि अगर क्रोकोडाइल इस बर्ड के बिना ज़्यादा सर्वाइव नहीं कर पाएगा।
रीजन है क्योंकि क्रोकोडाइल बहुत सारी जगह मुँह मारता है, उसमें बहुत सारी जो एल्गी वगैरह है, छोटे छोटे जो ऑर्गेनिज्म हैं वो ग्रो कर जाते हैं। वो अगर रहेंगे तो क्या क्रोकोडाइल ब्रश तो करता नहीं है सुबह शाम, तो इसका मुँह जो है वो ख़राब हो जाएगा, बहुत सारी बीमारियाँ लग सकती हैं। तो ये जो बर्ड है ये क्या करता है, क्रोकोडाइल आराम से आता है और किनारे पे मुँह खोल के बैठ जाता है। ये बर्ड जो है वो आराम से जाती है और उसके मुँह में घुसती है और वहीं कूदती रहती है और वो जो एल्गी थी उसे ये, ये छोटे छोटे इंसेक्ट जो थे उन्हें वो खा जाती है, कंज्यूम कर जाती है। इसका रिजल्ट ये होता है कि एक दूसरे से कॉपरेट में चलते रहते हैं, एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं और कोई किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता। कई बार लोग बोलते हैं कि अगर इसने इसे खा लिया, मुँह बंद कर लिया तो क्या होगा, तो ठीक है आज खा लेगा कल खा लेगा, लेकिन अगर ये रिलेशन अविश्वास हो गया तो फिर इसमें क्रोकोडाइल भी नहीं बच पाएगा, चिड़िया का कुछ नहीं है। फिर इसी में ऐसे आते हैं कॉमन सेलेज में है, जिसमें लाइनाज ई पिजन है, ये देख लेना कॉमन सेलेज में क्या है। फिर इसमें कुछ नेगेटिव इंट्रैक्शन है जिसमें एक दूसरे को खा जाते हैं। नेगेटिव इंट्रैक्शन में ये जो चार हैं इन्हें अपन पहले से पढ़ चुके हैं। फिर इसमें जो पैरासिटिज्म है उससे रिलेटेड जो टर्मिनोलॉजी है यहाँ पर है, एक अक्सर एग्जांपल आता है कैनाबलिज्म, जिसमें ये एक एनिमल अपनी ही स्पीसीज के दूसरे एनिमल को खा जाता है। ये अक्सर अपनी जो कॉकरोच वगैरह है, स्नैक को सुना होगा आपने, स्नैक जो है वो एक बड़ा स्नैक छोटे स्नैक को खा जाता है, या मछलियों में होती है बड़ी मछली छोटी को खा जाती है, तो वो कैनिबलिज्म है। फिर प्रीडेशन वगैरह, कंपटीशन वगैरह आएंगे, तो ये खाली पीली के टर्म है जिन्हें आप ज़्यादातर लोगों को पहले से पढ़ रखा होता है। इसमें फिर जैसे एमनसेलिज्म का एग्जाम्पल में होता है, एमनसेलिज्म में एक ध्यान रखना, एमनसेलिज्म मतलब ए, उसी में आता है एंटीबायोटिक्स और उसी में आता है एलिलोपैथी, तो तीनों ए ए से हैं। इसके बाद एनिमल से रिलेटेड जो कॉमन है, जैसे कि इसमें कॉमोफ्लैग और मिमिक्री वगैरह है, इससे रिलेटेड कभी कभी क्वेश्चन आते हैं, ये टर्मिनोलॉजी बस पता होनी चाहिए। कॉमोफ्लैग में क्या होता है कि कोई एनिमल है वो ऐसा अपने आप को कलर कर लेता है जैसी जगह पे, अगर लाल सरफेस पर बैठा बैठा है तो वो लाल ही अपने आप को कर लेगा, जिससे सामने वाला उसे दिख नहीं पाता है। जैसे आपने देखा होगा अपने यहाँ गिरगिट बोलते हैं, गिरगिट की तरह रंग बदलना, तो गिरगिट क्या होता है जैसी सरफेस पर बैठा होगा बिल्कुल वैसे ही दिखने लगेगा, तो वो उसे बोलते हैं कॉमोफ्लैग। मिमिक्री में क्या होता है, ये जैसे अपन बोलते हैं यार ये आदमी बहुत मिमिक्री करता है, या जैसे आपने बोला आजकल मोदी की या राहुल गांधी जी की बहुत सारी मिमिक्री करते हैं, तो मिमिक्री मतलब वो है अलग लेकिन वो दूसरे की तरह बनता है, तो वो मिमिक करता है। तो यहाँ पर एक मिमिक और मॉडल जो टर्म है इन्हें देख लेना, ज़्यादा कुछ है नहीं, दो टाइप की है, बटेसियन और मुलेरियन मिमिक्री, इसमें ज़्यादा कुछ इससे है नहीं।